Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम सितंबर महीने के फोर्थ वीक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। जो भी एस्पिरेंट्स हमारे फोर्थ वीक सितंबर के Current Affairs नहीं देख पाए हैं वो इस वीडियो के थ्रू अपने सभी Current Affairs कवर कर सकते हैं। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से current affairs funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी current affairs funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोड संबंधी यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की।
Which of these countries is part of the G4 grouping seeking permanent membership of the UN Security Council? इनमें से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की स्थायी सदस्यता की मांग करने वाले जी फोर समूह का हिस्सा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है ब्राज़ील। तो हाल ही में जी फोर यानी कि ग्रुप ऑफ फोर कंट्रीज़ के जो फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर हैं या फिर आप कहें एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं, इनकी एक मीटिंग संपन्न हुई है। तो इसमें भारत की ओर से जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, ये जर्मनी, ब्राज़ील और जापान के जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं उनके साथ इन्होंने मुलाकात की है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ग्रुप ऑफ फोर में कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं? India, Germany, Brazil and Japan. Group of four का मकसद क्या है? ये सभी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में अपनी परमानेंट सीट चाहते हैं और एक दूसरे की सीट का भी समर्थन करते हैं, यानी कि भारत जर्मनी, ब्राज़ील और जापान का समर्थन करता है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में इनको भी परमानेंट सीट मिलनी चाहिए। इसी तरह से जापान, ब्राज़ील और जो जर्मनी है ये भारत की सीट का समर्थन करते हैं। इसी तरह से आपस में सब एक दूसरे की सीट का समर्थन करते हैं। आप जानते हैं कि पांच परमानेंट मेंबर हैं, United Kingdom, United States, France, Russia और फ्रांस और चाइना, है ना। तो ये पांच मेंबर हैं, तो इनका इनका दायरा बढ़ाया जाए और इसमें इंक्लूड किया जाए, तो ये चार भी इंक्लूड होना चाहते हैं। लेकिन दिक्कत क्या है कि कुछ कंट्रीज जो है विरोध करते हैं। जैसे आप देखें जर्मनी का विरोध इटली करता है और ब्राज़ील का विरोध अर्जेंटीना करता है, जापान का विरोध चाइना, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया भी करता ही है और चाइ रशिया भी करता ही है। भारत का विरोध पाकिस्तान करता है। तो इस तरह से कंट्रीज़ हैं जो विरोध करती हैं कि नहीं, इनको नहीं मिलनी चाहिए। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो जर्मनी के फॉरेन मिनिस्टर ने पार्टिसिपेट किया है, इनके नाम लिखे हैं, ब्राज़ील के भी और जापान के भी। ये मीटिंग कहाँ पर हुई? तो 77 session of United Nation General Assembly जो न्यूयॉर्क में हुआ है, तो इसी के साथ ये मीटिंग इन्होंने संपन्न हुई है।
With winning all three one-day international matches in the series against England, the Indian women's cricket team made history. How many years ago did the Indian women last win an ODI series in England? England के खिलाफ सीरीज के तीनों एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच जीतकर भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने इतिहास रच दिया। भारतीय महिलाओं ने कितने साल पहले इंग्लैंड में आखिरी बार वनडे सीरीज जीती थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी है 23। तो देखिए भारत की जो महिला क्रिकेट टीम है इन्होंने इतिहास रच दिया है और वनडे इंटरनेशनल सीरीज़ जो इंग्लैंड के साथ इन्होंने खेली इसको वाइट वॉश कर दिया है, यानी कि जितने मैच थे उतने ही इंग्लैंड इंडिया ने जीते हैं। तीन मैच की सीरीज़ थी, तीनों भारत ने जीते हैं और ये कीर्तिमान हासिल किया है लॉर्ड, जिसे मेका ऑफ क्रिकेट बोलते हैं, लॉर्ड के मैदान, लॉर्ड्स के मैदान पर। आपको बता दें पिछली बार जब भारत ने इंग्लैंड के खिलाफ कोई सीरीज़ जीती थी इंग्लैंड में, तो ये तेईस साल पहले की बात है, उन्नीस सौ निन्यानवे की। उसके बाद अब जीती है। साथ ही झूलन गोस्वामी आप सभी जानते हैं, महत्वपूर्ण प्लेयर रही हैं विमेन क्रिकेट की, इंडियन वुमेन क्रिकेट में, और इन्होंने अपने अंतिम मैच में दो विकेट लिए हैं और अब इन्होंने संन्यास ले लिया है। 204 वनडे इंटरनेशनल मैचेस इन्होंने खेले जिनमें 255 विकेट्स इन्होंने लिए हैं। साथ ही सबसे ज़्यादा wickets women's one day international cricket में भी इन्हीं के नाम हैं। बाकी रिकॉर्ड आप इनके यहाँ से देख सकते हैं। Who has been appointed as the director of All Indian Institute of Medical Sciences, AIIMS, New Delhi? Akhil Bharatiya Ayurvigyan Sansthan AIIMS नई दिल्ली के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा एम श्रीनिवास। तो डॉक्टर एम श्रीनिवास इनको एम्स न्यू दिल्ली यानी कि All Indian Institute of Medical Sciences New Delhi का डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है। ये फिलहाल E S I C medical college and hospital Hyderabad के डीन हैं। ये रणदीप गुलेरिया को सक्सीड करेंगे। रणदीप गुलेरिया इस पोजीशन पर मार्च 2017 से हैं। Which agency carried out operation Megh Chakra? किस एजेंसी ने ऑपरेशन मेघ चक्र को अंजाम दिया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा सीबीआई। तो देखिए सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी सीबीआई, इसने 20 राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की 56 लोकेशंस पर अलग तरह की सर्चेस की जो कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी से संबंधित हैं या फिर उसके सर्कुलेशन से संबंधित हैं। कई सारी अरेस्ट भी इन्होंने किए जो इस तरह का मटेरियल सर्कुलेट करते हैं या फिर इस तरह के व्यापार में जो है लिप्त हैं। तो इसका नाम दिया गया है ऑपरेशन मेघ चक्र। बाकी सीबीआई के बारे में आपको जानना चाहिए, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। इसका मोटो है industry impartiality integrity. Subodh Kumar Jaiswal इसके डायरेक्टर जनरल हैं। ये आगे डायरेक्टर जनरल लिखा हुआ है, ये दो बार सुबोध कुमार जायसवाल गलती से लिखा गया, डायरेक्टर जनरल है सुबोध कुमार जायसवाल।
Who has been appointed as the executive director and CEO of Britannia? Britannia के कार्यकारी निदेशक और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा रंजीत कोहली। तो देखिए, ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज बोर्ड ने अनाउंस किया है कि रंजीत कोहली हमारे एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एंड सीईओ बनाए जाते हैं 26 सितंबर 2022 से। साथ ही वरुण बेरी, इनको भी एलिवेट किया गया है, ये अब executive vice chairman and managing director बनाए गए हैं ब्रिटानिया के। Who has been appointed as new chairman and MD of RailTel? RailTel के नए अध्यक्ष और एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा संजय कुमार। तो संजय कुमार यहाँ पर RailTel corporation of India limited के चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर के तौर पर नियुक्त किए गए हैं। आपको जानना चाहिए जो ये रेलटेल है ये इंडियन रेलवेज को ब्रॉडबैंड, वीपीएन और जो भी कम्युनिकेशन सर्विसेज होती हैं वो प्रोवाइड कराता है। रेलटेल की स्थापना सितंबर 2000 में हुई थी। Who has been elected as Hockey India president? Hockey India के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा दिलीप टिर्की। तो दिलीप टिर्की ये फॉर्मर इंडियन हॉकी कैप्टन है और 1998 एशियन गेम्स में हमारी भारतीय टीम ने जो गोल्ड मेडल जीता था उस टीम का भी हिस्सा रहे। इनको हॉकी इंडिया का प्रेसिडेंट यूनानिमसली नियुक्त कर लिया गया, यानी कि निर्विरोध निर्विरोध इनको चुना गया है। आपको बता दें पहली बार ऐसा हुआ है जब कोई फॉर्मर स्पोर्ट्स पर्सन और ओलंपियन इस पद पर पहुंचा है, हॉकी इंडिया प्रेसिडेंट बना है। अगर हम दिलीप टिर्की की बात करें तो 412 इंटरनेशनल मैचेस इन्होंने खेले हैं डिफेंडर के रूप में अपने कैरियर में, और भारत को इन्होंने Atlanta Olympic Games 1996, Sydney Olympic game 2000 और एथेंस ओलंपिक गेम्स 2004 में भारत को रिप्रेजेंट किया है। Hockey India headquarters New Delhi में इसकी स्थापना 20 मई 2009 को हुई थी। Dilip Asbe has been reappointed as MD and CEO of which agency? Dilip Asbe को किस एजेंसी के एमडी एंड सीईओ के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा एनपीसीआई। तो NPCI National Payments Corporation of India के शेयर होल्डर्स ने इस बात को अप्रूव कर दिया है कि दिलीप असबे को एनपीसीआई का managing director and chief executive officer फिर से रीअपॉइंट किया जाता है अगले पाँच साल के लिए। आपको बता दें साल 2018 में इन्होंने अभय प्रसाद होता से ये चार्ज लिया था, एनपीसीआई के एमडी एंड सीईओ का चार्ज लिया था। एनपीसीआई की बात करें तो साल 2008 में इसकी स्थापना हुई थी और हमारे देश में जितना भी retail payment and settlement system होता है इन सर्विसेज के द्वारा, जैसे RuPay card, IMPS, UPI, BHIM, NETC, FASTag, Bharat bill pay, तो इनके थ्रू जितना भी पेमेंट होता है, है ना, जो भी retail payment and settlement system होता है, तो उसको ऑपरेट कौन करता है? एनपीसीआई। एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है एनपीसीआई।
World pharmacist day celebrate on which day every year? विश्व फार्मासिस्ट दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा सितंबर ट्वेंटी फिफ्थ। तो हर साल 25 सितंबर को वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे मनाया जाता है। आपको बता दें इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन काउंसिल ने सबसे पहले साल 2009 में ये डे मनाने को अनाउंस किया था, क्योंकि साल 1912 में इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन काउंसिल की स्थापना इसी दिन हुई थी, 25 सितंबर को। इस बार इसका थीम है pharmacy united in action for a healthier world. Which city is home to the most number of rich individuals in India as per recently published IIFL Wealth Hurun India Rich List 2022? हाल ही में प्रकाशित IIFL Wealth Hurun India Rich List 2022 के अनुसार भारत में सबसे अधिक अमीर व्यक्तियों का संबंध किस शहर से है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है मुंबई। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका एक्सप्लेनेशन आप पूरा सुनिएगा क्योंकि एक्सप्लेनेशन में ही तीन चार क्वेश्चंस अलग से बन सकते हैं। देखिए यहाँ पर IIFL Wealth Hurun India Rich List 2022 जारी की गई है। तो इसमें अगर हम इंडिविजुअल जो रिच पर्सन है भारत में उनकी बात करें तो सबसे ज़्यादा रिच पर्सन है वो मुंबई में रहते हैं, इसलिए बोला गया है, पहली लाइन देखिए, Mumbai is home to the most number of rich individuals in India. तो जो इन्होंने लिस्ट जारी की है हुरुन इंडिया रिच लिस्ट, तो इसमें टोटल जितने भी लोग हैं उनमें 283 वो मुंबई से बिलोंग करते हैं। सबसे ज़्यादा रिप्रेजेंटेड सिटी कौन सी है? मुंबई। आपको बता दें इस रैंकिंग का इलेवेंथ एडिशन रहा है और मुंबई के बाद फिर न्यू दिल्ली है 185, फिर है बेंगलुरु 89। साथ ही आपको जानना चाहिए कि इस लिस्ट में IIFL Wealth Hurun India Rich List 2022 में पहली बार गौतम अडानी ने रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ दिया है और रिचेस्ट मैन बन गए हैं इंडिया के। 10.9 लाख करोड़ रुपीस इनकी वेल्थ है गौतम अडानी की अगर हम बात करें। साथ ही हमने देखा था ब्लूमबर्ग ने हाल ही में बताया था कि ये वर्ल्ड के सेकंड रिचेस्ट पर्सन बन गए हैं एलन मस्क के बाद, एलन मस्क से पीछे हैं, दूसरे रिचेस्ट पर्सन है। अच्छा, इनके जो अडानी हैं, इनके ही एल्डर ब्रदर विनोद अडानी, इन्होंने भी एक लंबी छलांग लगाई है। पिछले साल फोर्टी नाइन्थ पोजीशन पर थे और अभी सिक्स्थ पोजीशन पर पहुंच गए हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए नायका फाउंडर फाल्गुनी नायर, इन्होंने बायोटेक चीफ किरण मजूमदार शॉ को पीछे छोड़ दिया है और ये richest self made Indian women बन गई हैं। साथ ही जो फाल्गुनी नायर हैं ये रिचेस्ट इंडियन वुमेन भी बन गई हैं। आगे बात करते हैं Pune born Indian American Neha Narkhede, सैंतीस साल की हैं और ये streaming data technology company Confluent इसकी को फाउंडर हैं। ये youngest self made women entrepreneur बन गई हैं इस लिस्ट के अनुसार। और अगर हम ओवरऑल बात करें तो इनकी 336 रैंक है, 336 रैंक है, सैंतालीस सौ करोड़ रुपए की इनकी वेल्थ है।
जेप्टो को फाउंडर 19 साल के हैं ये कैवल्य वोहरा, ये यंगेस्ट इंडियन बन गए हैं और फर्स्ट टीनेजर बन गए हैं जिन्होंने इस लिस्ट को ज्वाइन किया है। इनकी अगर हम वेल्थ की बात करें तो 1000 करोड़ रुपीस इनकी वेल्थ है। तो हुरुन इंडिया की अगर हम बात करें तो इन्होंने 1103 इंडिविजुअल्स इस लिस्ट में शामिल किए हैं जिनकी वेल्थ 1000 करोड़ या इससे ज़्यादा की है। तो इस बार अगर हम पिछले साल से कंपेयर करें तो 96 लोग और शामिल हुए हैं, यानी कि 96 इंडिविजुअल्स और इसमें शामिल किए गए हैं। तो कितने का इंक्रीज देखने का मिला? 96 लोगों का। आईआईएफएल वेल्थ की बात करें, MD and CEO Karan Bhagat हैं, हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है। तो महत्वपूर्ण है ये, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। ये भी आप देख सकते हैं टॉप टेन वेल्दिस्ट इंडिविजुअल। अगर हम लेफ्ट साइड में देखें गौतम अडानी एंड फैमिली, फिर मुकेश अंबानी एंड फैमिली, इस तरह से पूरी लिस्ट है। और यहाँ पर आप अंबानी के बारे में, गौतम अडानी के बारे में देख सकते हैं कि इन्होंने पिछले लास्ट साल से 1600 करोड़ रुपए पर डे इन्होंने कमाए हैं। International day for the total elimination of nuclear weapons is observed on which day? परमाणु हथियारों के पूर्ण उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर। तो देखिए यूनाइटेड नेशंस ने 26 सितंबर को International day for the total elimination of nuclear weapons ये ऑब्जर्व करने का निर्णय लिया था साल 2013 को। तो 26 सितंबर को ये दिन मनाया जाता है international day for the total elimination of nuclear weapons. और इसी तरह का एक, एक और डे आता है international day against nuclear test, ये उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। Who has been appointed by the Supreme Court for amending Indian Olympic Association's Constitution? भारतीय ओलंपिक संघ के संविधान में संशोधन के लिए सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा एल नागेश्वर राव। तो सुप्रीम कोर्ट ने फॉर्मर जज एल नागेश्वर राव इनको अपॉइंट किया है। किस लिए, क्या टास्क दिया गया है? जो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का कॉन्स्टिट्यूशन है उसको अमेंड करने का जो पूरा प्रोसेस है तो वो इन्हीं की देखरेख में होगा ताकि आगे जो है इलेक्शंस हो सकें। तो इसमें बताया गया है कि कोर्ट ने जस्टिस राव को कहा है कि आप एक रोड मैप तैयार कीजिए ताकि जो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन है इसका कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किया जा सके और 15 दिसंबर 2022 तक इलेक्शंस संपन्न कराए जा सकें। Who has been awarded 2023 breakthrough prize in mathematics? गणित में 2023 के ब्रेक थ्रू पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा डैनियल ए स्पेलमैन। देखिए ब्रेक थ्रू प्राइज फाउंडेशन, इसके फाउंडिंग स्पॉन्सर्स कौन कौन है? बड़े बड़े नाम हैं, Sergey Brin, Priscilla Chan and Mark Zuckerberg, Julia and Yuri Milner and Anne Wojcicki. तो ये सभी इसके स्पॉन्सर्स हैं। इन्होंने 2023 का ब्रेक थ्रू प्राइस इस जो जिन्होंने जीता है वो उनके नाम इन्होंने अनाउंस किए हैं।
तो देखिए अगर हम बात करें लाइफ साइंस की, तो लाइफ साइंस में किस किस को मिला है? क्लिफोर्ड पी ब्रैंगविन को और एंथोनी ए हाइमन को। दूसरे अगर हम देखें तो Demis Hassabis and John Jumper को। तीसरा अगर हम देखें तो एमानुएल मैग्नोट एंड मसाशी यानागिसावा को। तो ये तीन ब्रेक थ्रू प्राइज मिले हैं लाइफ साइंसेज में। मैथमेटिक्स की बात करें तो मैथमेटिक्स में दिया गया है डेनियल ए स्पेलमैन को for multiple discoveries in theoretical computer science and mathematics. तीसरा अगर हम कैटेगरी देखें तो breakthrough prize in fundamental physics किसे मिला है? Charles H Bennett, Gilles Brassard, David Deutsch and Peter Shor को। इस अवार्ड की अगर हम बात करें तो ये अवार्ड को ऑस्कर्स ऑफ साइंस कहा जाता है। वर्ल्ड के टॉप साइंटिस्ट को ये रिकॉग्नाइज करता है। थ्री मिलियन यूएस डॉलर का प्राइस इसमें दिया जाता है और तीन कैटेगरीज में दिया जाता है जो कि हमने पढ़ा, life sciences, fundamental physics and mathematics. Name the principal scientific adviser to the government of India who unveiled the book She is Women in STEM. Bharat सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार का नाम बताइए जिन्होंने she is women in STEM पुस्तक का अनावरण किया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा अजय सूद। तो देखिए principal scientific adviser to the government of India professor Ajay Sood और British high commissioner mister Alex Ellis, इन्होंने एक बुक का अनावरण किया है जिसका नाम है she is women in STEM. इसको लिखा है Elsa Mary D'Silva and Supreet K Singh ने। National conference of Ministries of Environment, Forest and Climate Change was virtually inaugurated by the PM Narendra Modi in which state? पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रियों के राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा गुजरात। तो national conference of ministers of environment, forest and climate change ये एकता नगर गुजरात में संपन्न हुआ है। ये दो दिन की जो कॉन्फ्रेंस है इसको प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने वर्चुअली इनॉग्रेट किया। इसमें सिक्स थीमेटिक सेशंस हुए हैं जिनमें अलग अलग टॉपिक रहे, जैसे कि लाइफ कॉम्बैटिंग क्लाइमेट चेंज और परिवेश, forestry management, prevention and control of pollution, wild life management, plastics and waste management. Which foundation has announced a financial assistance totaling 1.27 billion US dollar to address poverty and social inequalities? किस फाउंडेशन ने गरीबी और सामाजिक असमानताओं को दूर करने के लिए कुल 1.27 बिलियन अमेरिकी डॉलर की वित्तीय सहायता की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा Bill and Melinda Gates Foundation. तो देखिए Bill and Melinda Gates Foundation ने एक नई असिस्टेंस, फाइनेंशियल असिस्टेंस अनाउंस किया है। तो इन्होंने 1.27 बिलियन यूएस डॉलर की कमिटमेंट की है पूरे वर्ल्ड में पॉवर्टी एंड सोशल इनइक्वालिटीज़ का सामना करने के लिए। तो हाल ही में लिंकन सेंटर न्यूयॉर्क में एक इवेंट हुआ, वहाँ पर ये अनाउंसमेंट की गई।
Union Minister of Ayush Sarbananda Sonowal inaugurated the International Conference of Consciousness in which city? केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने किस शहर में चेतना से संबंधित एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा बेंगलुरु। तो Union Minister of Ayush Sarbananda Sonowal इन्होंने इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑन कंसाइसनेस इसको इनॉग्रेट किया है। कहाँ पर? National Institute of Mental Health and Neuro Sciences यानी कि N I M H A N S Bengaluru में। इस कॉन्फ्रेंस का जो थीम रहा वो exploring consciousness from non locality to non duality the man machine debate, ये इसका थीम रहा है। इस कॉन्फ्रेंस को इंडियन फाउंडेशन और N I M H A N S द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया। Which bank has boosted the capital of its branches within India by 3000 crore rupees as the bank looks to expand its India business? किस बैंक ने भारत के भीतर अपनी शाखाओं की पूंजी में 3000 करोड़ रुपए की वृद्धि की है क्योंकि यह बैंक अपने भारत के कारोबार का विस्तार करना चाहता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा M U F G bank. M U F G bank की अगर हम बात करें तो जापान का लार्जेस्ट बैंक है और इसने भारत में जो इसकी ब्रांचेस हैं उनमें 3000 करोड़ रुपए इन्फ्यूज़ किए हैं यानी कि डाले हैं। क्यों? क्योंकि ये भारत में अपना बिजनेस एक्सपेंड करना चाहता है और इसी के साथ ये जो 3000 करोड़ रुपए इसने डाले हैं, इसी के साथ जो N M U F G bank है भारत में, इसकी टोटल कैपिटल 5207 करोड़ रुपीस हो गई है। Which insurer roped in Rohit Sharma and Ritika Sajdeh as brand ambassadors? Rohit Sharma और रितिका सचदेव को Brand Ambassador के रूप में किस बीमाकर्ता ने चुना? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन नहीं रहेगा मैक्स लाइफ इंश्योरेंस। तो मैक्स लाइफ इंश्योरेंस ने Indian men's cricket team captain और स्टार प्लेयर रोहित शर्मा और उनकी वाइफ रितिका सचदेव को नया Brand Ambassador चुना है। दो साल का ये पार्टनरशिप एग्रीमेंट है। बाकी मैक्स लाइफ इंश्योरेंस संबंधित हम कई सारे Current Affairs हाल ही में पढ़ते आए हैं। Which bank has received the RBI's approval to open a special Vostro account with Gazprom Bank of Russia for trade settlement in Indian rupees? भारतीय रुपए में व्यापार निपटान के लिए रूस के गैसप्रोम बैंक के साथ एक विशेष वोस्ट्रो खाता खोलने के लिए किस बैंक को आरबीआई की मंजूरी मिली है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए है यूको बैंक। तो देखिए पब्लिक सेक्टर लेंडर है यूको बैंक, इसने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से एक अप्रूवल प्राप्त कर लिया है जिसके तहत इंडियन रुपीस में ट्रेड सेटलमेंट करने के लिए ये गैसप्रोम बैंक जो कि रशिया का बैंक है, यहाँ पर एक स्पेशल वोस्ट्रो अकाउंट ओपन कर सकता है। आपको बता दें कि ये पहला बैंक रहेगा जिसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से इस तरह का अप्रूवल मिला है कि आप वोस्ट्रो अकाउंट खोल सकते हैं किसी फॉरेन बैंक में, क्योंकि जुलाई के महीने में आरबीआई ने अलाउ कर दिया था इंडियन बैंक्स को कि आप रुपीज़ में जो है ट्रेड सेटलमेंट कर सकते हैं।
यूको बैंक के बारे में बात करें, हेडक्वार्टर्स कोलकाता में, MD and CEO Soma Sankara Prasad हैं। टैगलाइन है honours your trust. American actress Ashley Louise Fletcher, who died recently, had won an Academy Award for Best Actress in a leading role in which year? अमेरिकी अभिनेत्री एस्ले लुइस फ्लेचर, जिनका हाल ही में निधन हो गया, ने किस वर्ष एक प्रमुख भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अकादमी पुरस्कार जीता था? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा 1976। देखिए जितने भी इंडियन न्यूज़पेपर्स हैं उन सब ने ये स्टोरी कवर की हुई है, इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये काफ़ी महत्वपूर्ण पर्सनैलिटी ये रही है। देखिए अमेरिकन एक्ट्रेस रही एस्टेले लुइस फ्लेचर, इनका 88 की एज में निधन हो गया है। आपको बता दें इन्होंने नर्स रैचेट के किरदार को निभाया था किसमें, 1975 की एक फिल्म है One Flew Over the Cuckoo's Nest, इसमें, और इसके लिए इन्हें एकेडमी अवार्ड मिला था 1976 में best actress in leading role category में। 1976 में ये अवार्ड इनको दिया गया। और आपको बता दें इसी अवार्ड के साथ, एकेडमी अवार्ड के साथ ही ये थर्ड वुमेन बन गई जिन्होंने एक ही परफॉर्मेंस के लिए एकेडमी अवार्ड भी जीता, बाफ्टा अवार्ड भी जीता और गोल्डन ग्लोब अवार्ड भी जीता। Who released the book titled Sabka Saath Sabka Vikas Sabka Vishwas, Prime Minister Narendra Modi speaks. Sabka Saath Sabka Vikas Sabka Vishwas, प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्पीक्स नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है एम वेंकैया नायडू। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की कुछ सिलेक्टेड स्पीचेस स्पीचेस का कलेक्शन यहाँ पर किया गया है, उसको रिलीज़ किया गया है आकाशवाणी भवन न्यू दिल्ली में। इस बुक का टाइटल है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, prime minister Narendra Modi speaks. तो ये प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो विज़न है उसके बारे में बता दी है ये बुक। इस बुक को रिलीज़ किया गया former vice president M Venkaiah Naidu ने। इस मौके पर केरल के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान भी शामिल रहे और information and broadcasting minister Anurag Thakur भी मौजूद रहे। इसी तरह की एक न्यूज़ और है, वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़, इन्होंने एक बुक रिलीज़ की है जिसका टाइटल है पंडित दीनदयाल उपाध्याय जीवन दर्शन और समसामयिकता। इसको इन्होंने न्यू दिल्ली में रिलीज़ किया है। Total how many National Service Scheme NSS awards for the year 2020-21 were conferred by President Draupadi Murmu? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा वर्ष 2020-21 के लिए कुल कितने राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार प्रदान किए गए? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है 42। तो प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू इन्होंने नेशनल सर्विस स्कीम यानी कि एनएसएस अवार्ड्स दिए हैं 2020-21 के लिए राष्ट्रपति भवन में। तो टोटल 42 अवार्ड्स, 42 अवार्ड्स यहाँ पर दिए गए, जिनमें 2 universities, 10 NSS units and their programme officers and 30 NSS volunteers को ये अवार्ड्स दिए गए हैं।
आप सभी जानते हैं एनएसएस के बारे में एक सेंट्रली सेक्टर स्कीम है जिसको साल उन्नीस सौ उनहत्तर नाइनटीन सिक्सटी नाइन में लॉन्च किया गया था। ठीक है, और एनएसएस की आइडियोलॉजी आप सभी जानते हैं महात्मा गांधी के जो आइडल्स हैं उनसे संबंधित है और इसका मोटो है नॉट मी बट यू, यानी कि स्वयं से पहले आप। What is the theme for World Tourism Day celebrated on September 27? 27 सितंबर को मनाए जाने वाले विश्व पर्यटन दिवस की थीम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है रिथिंकिंग टूरिज्म। साल 1980 से ही United Nations World Tourism Organization यानी कि यू एन डब्ल्यू टी ओ ये 27 सितंबर को वर्ल्ड टूरिज्म डे सेलिब्रेट करता आ रहा है। यही दिन क्यों चुना गया? क्योंकि 27 सितंबर 1970 को जो यू एन डब्ल्यू टी ओ है इसका जो एक संविधान कह सकते हैं या फिर एक चार्टर कह सकते हैं उसको अडॉप्ट किया गया था। बाकी आपको जानना चाहिए वर्ल्ड टूरिज्म डे 2022 का थीम है रिथिंकिंग टूरिज्म और इस बार 2022 में इसकी होस्ट कंट्री है, ये जो इवेंट है वर्ल्ड टूरिज्म डे इसका जो इसको जो होस्ट कर रही है कंट्री वो इंडोनेशिया है। बाकी यू एन डब्ल्यू टी ओ के बारे में आपको जानना चाहिए, स्थापना 1946 को ही, हेडक्वार्टर्स मैड्रिड स्पेन में है। सेक्रेटरी जनरल ज़ुरब पोलोलिकाशविली हैं। Roger Federer has ended his superlative professional tennis career at age 41 with a loss in doubles alongside long-time rival Rafael Nadal at which tournament? Roger Federer ने किस टूर्नामेंट में लंबे समय से प्रतिद्वंदी राफेल नडाल के साथ युगल में हारकर 41 साल की उम्र में अपने शानदार पेशेवर टेनिस करियर का अंत किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, लेवर कप। तो आप सभी जानते हैं कि रोजर फेडरर ने 41 साल की उम्र में अपना जो प्रोफेशनल टेनिस करियर है उसको एंड कर दिया है और इन्होंने अंतिम मैच खेला लेवर कप में और ये डबल्स का मुकाबला रहा, इनके साथ ही रहे इस डबल्स मैच में राफेल नडाल। फेडरर के बारे में आप जानते हैं 20 ग्रैंड स्लैम टाइटल्स हैं और नडाल के बारे में भी आप जानते हैं कि 22 ग्रैंड स्लैम टाइटल्स इनके नाम हैं। इन दोनों ने ही पेयर अप किया इस टूर्नामेंट के लिए और ये टीम यूरोप की ओर से खेले। इनको टीम वर्ल्ड के जो मेंबर हैं फ्रांसिस तायोफे और जैक शोक, इन दोनों ने ही हरा दिया। ये मैच लंदन में खेला गया। बाकी आपको जानना चाहिए लेवर कप के बारे में, जो इस बार 2022 का एडिशन है, ये फिफ्थ एडिशन रहा है और ये मेंस टेनिस टूर्नामेंट होता है टीम यूरोप और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के बीच में, यानी कि टीम यूरोप और टीम वर्ल्ड के बीच में। आपको बता दें इससे पहले के जो एडिशन रहे, यानी कि पहले के जो चार एडिशन रहे वो टीम यूरोप ने जीते हैं, लेकिन इस बार टीम वर्ल्ड ने बाजी मार ली है और पहली बार इन्होंने ये टाइटल जीता है।
Who inaugurated the Mysuru Dasara festival at Chamundi Hills Mysore? Chamundi Hills Mysore में मैसूर दशहरा महोत्सव का उद्घाटन किसने किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा Draupadi Murmu. तो president of India Draupadi Murmu, इन्होंने चामुंडी हिल्स मैसूर कर्नाटक में मैसूर दशहरा फेस्टिवल को इनॉग्रेट किया है 26 सितंबर 2022 को। आपको बता दें कर्नाटक के दौरे पर हैं। मैसूर दशहरा फेस्टिवल की अगर हम बात करें तो ये कर्नाटक का स्टेट फेस्टिवल है। 10 दिन का ये फेस्टिवल होता है जो कि नवरात्रि के पहले दिन से शुरू होता है और विजयदशमी तक चलता है। साथ ही आपको जाना चाहिए मैसूर पैलेस है यहाँ पर, इसको अम्बा विलास पैलेस के नाम से भी जाना जाता है। ये स्ट्रेटेजी के में आपके यूज़ हो सकता है। साथ ही president of India Draupadi Murmu ने Indian Institute of Information Technology Dharwad इसके नए कैंपस को भी इनॉग्रेट किया है। Make in India programme has completed eight years on which date? Make in India कार्यक्रम ने किस तारीख को आठ साल पूरे कर लिए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा twenty fifth September twenty twenty two. Make in India आप सभी जानते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है जिसका मकसद है इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना, इनोवेशन को बढ़ाना, स्किल डेवलपमेंट को बढ़ाना, मैन्युफैक्चरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाना। तो इस स्कीम ने अपने आठ साल पूरे कर लिए 25 सितंबर 2022 को। आपको जानना चाहिए इसका जो मेन उद्देश्य ये भी था कि भारत में एफडीआई इनफ्लो को बढ़ाया जाए। तो इसमें बताया गया है 2014-15 में 45.15 बिलियन यूएस डॉलर की एफडीआई भारत में आती थी और इन आठ सालों में अब 2021-22 की यदि हम बात करें तो हाईएस्ट एवर एफडीआई रिकॉर्ड किया गया है 83.6 बिलियन यूएस डॉलर का। तो thirty first union territories and states में जो है 101 कंट्रीज से एफडीआई यहाँ पर आया है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आया है। साथ ही प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम भी लॉन्च की गई 14 की मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स के तहत 2020-21 में, ताकि मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को एक बिग बूस्ट मिल सके। साथ ही अगर हम पिछले पाँच साल की बात करें तो इंडिया का जो डिफेंस एक्सपोर्ट है ये 334% जो है बढ़ा है और जो टॉय एक्सपोर्ट है हमारा ये भी 326 मिलियन यूएस डॉलर बढ़ा है फिस्कल ईयर 2021-22 की अगर हम बात करें। बाकी आपको जानना चाहिए मेक इन इंडिया 25 सितंबर 2014 को लॉन्च की गई थी। Which insurer has become the first Indian life insurer to have 74% foreign shareholding? कौन सा बीमाकर्ता चौहत्तर प्रतिशत विदेशी शेयरधारिता रखने वाला पहला भारतीय जीवन बीमाकर्ता बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा एजेस फेडरल लाइफ इंश्योरेंस।
तो देखिए एजेस फेडरल लाइफ इंश्योरेंस ये first Indian life insurance company बन गई है, जिसमें 74% जो फॉरेन शेयर होल्डिंग है ये मौजूद है। तो अभी तक जो आईडीबीआई बैंक था इसने अपना जो 25% के जो इसके टोटल एंटायर स्टेक हैं वो इसने एचएस इंश्योरेंस इंटरनेशनल एनवी को अपने बेच दिए हैं। आप बात समझ में आई? अब तक आईडीबीआई बैंक के 25% स्टेक इसमें हुआ करते थे, अब इन्होंने अपने स्टेक एजेस इंश्योरेंस इंटरनेशनल को बेच दिए हैं। तो इससे क्या हुआ, अब जो एजेस फेडरल लाइफ इंश्योरेंस है इसमें 74% फॉरेन शेयर होल्डिंग आ गई है। आपको जानना चाहिए बेल्जियम बेस्ड जो ये एजेस इंश्योरेंस इंटरनेशनल है, अब इसके इस कंपनी में जो एजेस फेडरल लाइफ इंश्योरेंस में 74% स्टेक हो गई है, पहले कितने थे 49, और बाकी के जो स्टेक हैं 26% ये फेडरल बैंक के हैं इस कंपनी में। आई होप आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। बाकी आपको जानना चाहिए कि यूनियन बजट जो फिस्कल ईयर 22 के लिए लॉन्च किया गया था उसमें गवर्नमेंट ने जो इंश्योरेंस कंपनीज हैं उनमें एफडीआई लिमिट 49% से बढ़ाकर 74% कर दी थी। अगर हम एजेस फेडरल लाइफ इंश्योरेंस की बात करें तो हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है, सीईओ विघ्नेश साहनी है। Which bank has tied up with Bharat Bill Payment Systems to facilitate utility bill payment services for the NRI diaspora? प्रवासी भारतीयों के लिए उपयोगिता बिल भुगतान सेवाओं की सुविधा के लिए किस बैंक ने भारत बिल भुगतान प्रणाली के साथ समझौता किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है फेडरल बैंक। तो देखिए जो एनआरआई डायस्पोरा है तो उसका जो यूटिलिटी बिल पेमेंट सर्विसेज हैं उसको आसान बनाने के लिए, उसको सरल बनाने के लिए फेडरल बैंक ने भारत बिल पेमेंट सिस्टम्स के साथ टाई अप किया है। बाकी आपको जानना चाहिए जो NPCI Bharat bill payments limited है इसकी सीईओ नुपुर चतुर्वेदी हैं। फेडरल बैंक के बारे में तो हम कई बार पढ़ चुके हैं। सीईओ श्याम श्रीनिवासन है, हेडक्वार्टर्स अलुआ कोची केरल में है। टैगलाइन है योर परफेक्ट बैंकिंग पार्टनर। हाल ही में हमने फेडरल बैंक से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण Current Affairs देखे। एक तो ये कि जो फेडरल बैंक का पेमेंट गेटवे प्लेटफॉर्म है ये TIN 2.0 प्लेटफॉर्म जो है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का, तो इस पर ये लिस्ट हो चुका है और ऐसा करने वाला ये पहला बैंक बन गया है हमारे देश में। दूसरा Current Affairs हमने ये देखा कि फेडरल बैंक ये जो ग्रेट प्लेस टू वर्क द्वारा जो लिस्ट जारी की गई है एशिया में बेस्ट वर्क प्लेसेस की, उसमें फेडरल बैंक सिक्सटी थर्ड पोजीशन पर है। The Reserve Bank of India has barred which financial services company from carrying out any recovery or repossession activity through outsourcing arrangements. भारतीय रिजर्व बैंक ने किस वित्तीय सेवा कंपनी को आउटसोर्सिंग व्यवस्था के माध्यम से कोई वसूली या कब्जा गतिविधि करने से रोक दिया है? ऑप्शंस आपके सामने रहेंगे। सही आंसर ऑप्शन डी है महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस।
आपको जानना चाहिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने Mahindra and Mahindra financial services को इस बात से मना कर दिया है कि आप किसी भी तरह की जो रिकवरी है, लोन की रिकवरी है या फिर रिपोजिशन एक्टिविटी है, वो आप आउटसोर्सिंग अरेंजमेंट्स के थ्रू नहीं करवाएंगे, ऐसा आरबीआई ने कहा है। हालांकि इस तरह का काम जो है, जैसे कोई लोन रिकवरी है या फिर रिपोजिशन एक्टिविटी है, ये आप अपने एम्प्लॉइज से करा सकते हैं, लेकिन आउटसोर्सिंग अरेंजमेंट के थ्रू नहीं करा सकते हैं। तो आरबीआई किस तरह से डिफाइन करता है आउटसोर्सिंग को? आउटसोर्सिंग का मतलब है कोई एनबीएफसी जो है वो किसी थर्ड पार्टी को इंगेज करती है अपने कार्य कराने के लिए, जैसे कि लोन रिकवरी के लिए या फिर और भी किसी तरह के काम जो हो सकते हैं। तो देखिए इस तरह का स्टेप क्यों उठाया गया, ये झारखंड की बात है। वहाँ पर एक महिला से, आ, महिला ने ट्रैक्टर लिया था तो उसको फाइनेंस किया था महिंद्रा एंड महिंद्रा ने, तो कुछ शायद किस्त वगैरह नहीं गई होंगी, इस तरह का कुछ मैटर रहा होगा। तो यहाँ से महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस से जो कुछ लोग गए, ठीक है, उसी के लिए रिकवरी के लिए, तो वो जो है थर्ड पार्टी लोग थे, यानी कि आउटसोर्सिंग से संबंध रखते थे। Mahindra and Mahindra finance services ने उनको थर्ड पार्टी के लोग थे जिन उनको भेजा था रिकवरी के लिए। तो जब वो उस, उस ट्रैक्टर को ले जाने लगे, ट्रैक्टर लिया था उन्होंने, जो महिला है, तो उस ट्रैक्टर को ले जाने लगे तो उस ट्रैक्टर के नीचे वो महिला आ गई और उसकी मृत्यु हो गई। तो इस चीज़ को कंफर्म किया है Mahindra and Mahindra financial services ने भी। इसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा है अपने एम्प्लॉयज़ को भेजें अगर रिकवरी कोई भी आपको करानी है। Which bank signed a multi year data and technology agreement with Refinitiv? किस बैंक ने रेफिनिटिव के साथ बहुवर्षीय डेटा और प्रौद्योगिकी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, HDFC bank. तो देखिए HDFC bank ने एक data and tech agreement sign किया है रेफिनिटिव के साथ। रेफिनिटिव क्या है? ये London stock exchange group business है। तो इसके माध्यम से जो HDFC bank है वो अपने कस्टमर्स तक अपनी रीच बढ़ाना चाहता है और जो कॉस्टिंग है उसमें कटिंग करना चाहता है, कॉस्ट कटिंग करना चाहता है। HDFC bank की बात करें तो CEO श्रीधर जगदीशन है, हेडक्वार्टर्स मुंबई है, टैगलाइन है वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड. हाल ही में हमने HDFC bank से संबंधित एक महत्वपूर्ण करंट अफेयर ये देखा कि HDFC bank ने जो बेस्ट है, मुंबई की जो बेस्ट बसेस सर्विस है, उनके साथ टाई अप किया है और आओ बस करें इस तरह का कैंपेन लॉन्च किया है to promote greener commuting habits. Reliance General Insurance has partnered with which of the following to offer customizable health cover? Reliance General Insurance ने अनुकूलन योग्य स्वास्थ्य कवर प्रदान करने के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए है पेटीएम। तो देखिए रिलायंस जनरल इंश्योरेंस ने यहाँ पर पेटीएम के साथ पार्टनरशिप की है, जिसके तहत जो पेटीएम के कस्टमर्स हैं वो रिलायंस हेल्थ गेन पॉलिसी को जो है बाय कर सकते हैं। तो मकसद क्या है, रिलायंस जनरल इंश्योरेंस चाहता है कि पेटीएम के माध्यम से जो पेटीएम के कस्टमर हैं वो हमारी इस रिलायंस हेल्थ गेन पॉलिसी को बाय करें। रिलायंस जनरल इंश्योरेंस के सीईओ राकेश जैन है, हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है।
The fourth India CARICOM Foreign Ministers meeting was held on the sidelines of UNGA in New York. Currently, CARICOM has how many full members? चौथी भारत कैरिकॉम विदेश मंत्रियों की बैठक यूएनजीए न्यूयॉर्क में आयोजित की गई। वर्तमान में कैरिकॉम के कितने पूर्ण सदस्य हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है 15। तो देखिए fourth India CARICOM foreign ministers meeting, ये United Nation General Assembly New York का जो सेशन हुआ है तो उसी के साइडलाइन में ये मीटिंग भी संपन्न हुई है। कैरिकॉम का मतलब है कैरिबियन कम्युनिटी। ये एक इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, एक पॉलिटिकल और इकोनॉमिक यूनियन है जिसमें कैरिबियन 15 मेंबर स्टेट्स इसमें शामिल हैं। 1973 में इसकी स्थापना की गई थी। इसका सेक्रेटेरिएट जॉर्ज टाउन गोयाना में लोकेटेड है। साथ ही जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, इन्होंने यहाँ पर एल सिक्सटी नाइन ग्रुप, इसकी भी एक हाई लेवल मीटिंग में पार्टिसिपेट किया है। अब ये एल सिक्सटी नाइन क्या है? तो ये एक प्रो रिफॉर्म मेंबर स्टेट्स हैं, यानी कि यू एन जी ए में जो रिफॉर्म्स चाहते हैं उनका एक समूह है। इसमें जो Africa, Latin America, Caribbean, Asia and Pacific से जो डेवलपिंग कंट्रीज आती हैं उनका ये एक समूह है। तो इनकी मीटिंग का थीम रहा reinvigorating multilateralism and achieving comprehensive reform of the UN Security Council. तो ये न्यूयॉर्क में हुई है और इसकी जो अध्यक्षता की ये सेंट विंसेंट एंड ग्रेनेडाइंस के जो प्राइम मिनिस्टर हैं राल्फ गोंगेल्स गोंसेल्विस, इनके द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई और को होस्टेड किया गया external affairs minister S Jaishankar के द्वारा। तो इसलिए ये Current Affairs भी महत्वपूर्ण है। Which Indian ship entered Port Victoria, Seychelles to participate in the annual training exercise Operation Southern Readiness of Combined Maritime Forces? वार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास Operation Southern Readiness of Combined Maritime Forces में भाग लेने के लिए किस भारतीय शिप या जहाज ने पोर्ट विक्टोरिया सेशेल्स में प्रवेश किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा आईएनएस सुनन्या। तो देखिए INS Sunanya, Indian naval ship Sunanya, ये पोर्ट विक्टोरिया सेशेल्स में इसकी एंट्री हुई है क्योंकि जो कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस की जो ऑपरेशन सदर्न रेडीनेस इस तरह की एक एनुअल ट्रेनिंग एक्सरसाइज है उसमें ये पार्टिसिपेट कर रही है। तो इसमें यूएस से, इटली, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड से भी रिप्रेजेंटेटिव आए हैं और यूनाइटेड किंगडम, स्पेस स्पेन और इंडिया ने अपने यहाँ पर शिप पार्टिसिपेशन किया है, शिप्स वगैरह यहाँ पर भेजी हैं। The Union Agriculture Minister Narendra Singh Tomar laid the foundation stone of uh, an organic seed farm of the National Seed Corporation at which place in Madhya Pradesh? केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने मध्य प्रदेश में किस स्थान पर राष्ट्रीय बीज निगम के जैविक बीज फार्म की आधारशिला रखी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा मुरैना।
तो देखिए union minister of agriculture and farmers welfare Narendra Singh Tomar, इन्होंने नेशनल सीड कॉरपोरेशन के ऑर्गेनिक सीड फार्म की आधारशिला रखी है मुरैना मध्य प्रदेश में। और जब ये प्रोजेक्ट पूरा हो जाएगा तो जो न्यू ऑर्गेनिक सीड्स होते हैं ऑयल सीड्स के, तो ये मध्य प्रदेश के फार्मर्स को इजीली अवेलेबल हो जाएंगे। अच्छा, इसी तरह का एक Current Affairs और है जिसमें जो नरेंद्र सिंह तोमर हैं ये चर्चा में रहे। तो हाल ही में union ministry of food processing industries इन्होंने एक जॉइंट कन्वर्जेंस पोर्टल लॉन्च किया है। तो ये जो जॉइंट जॉइंट कन्वर्जेंस पोर्टल है ये किसके बीच है? एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, प्रधानमंत्री formalisation of micro food processing enterprises scheme और प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना के बीच में। The government of India has launched a scheme special assistance to states for capital investment for 2022-23. Under this scheme, financial assistance is provided to the states governments in the form of how many year interest free loan for capital investment projects. Bharat सरकार ने 2022-23 के लिए पूंजी निवेश के लिए राज्यों को विशेष सहायता योजना शुरू की है। इस योजना के तहत राज्य सरकारों को पूंजी निवेश परियोजनाओं के लिए कितने वर्ष के ब्याज मुक्त ऋण के रूप में वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है फिफ्टी, पचास साल तक। तो देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2022-23 के लिए स्टेट्स को एक स्पेशल असिस्टेंस स्कीम लॉन्च की है कैपिटल इन्वेस्टमेंट के लिए। तो इसमें स्टेट्स को कैपिटल इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए जो है मतलब फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराई जाएगी और ये 50 ईयर इंटरेस्ट फ्री लोन होगा, 50 साल तक इंटरेस्ट फ्री लोन ये रहेगा। अच्छा, अब ये इसका जो है फिफ्थ पार्ट है। तो फिफ्थ पार्ट में किस इन्वेस्टमेंट के लिए दी जा रही है? ऑप्टिकल फाइबर केबल के लिए। तो 3000 करोड़ रुपए इसके लिए अलग रख दिए गए हैं इस स्कीम के लिए। और ये जो ऑप्टिकल फाइबर केबल है इसके नेटवर्क को जो बढ़ाना चाहता है स्टेट्स, उनको वो ये पैसा ले सकते हैं, सेंटर से अप्रोच कर सकते हैं। तो चार स्टेट्स के अभी नाम क्लियर किए हैं डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर ने, उत्तराखंड, झारखंड, हरियाणा और Karnataka. National S C S T hub conclave held in which state? राष्ट्रीय अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति हब सम्मेलन किस राज्य में आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा तमिलनाडु। तो union minister for MSME Bhanu Pratap Singh Verma, इन्होंने national S C S T hub conclave की अध्यक्षता की है। ये जो कॉन्क्लेव है ये थंजावुर तमिलनाडु में आयोजित किया गया। अच्छा, इसी तरह की और समिट्स भी हुई हैं, तीन समिट्स और हुई हैं, वो मैंने इसी के साथ लिख दी हैं ताकि आपको पढ़ने में आसानी रहे। देखिए नेशनल बी बोर्ड जो कि ministry of agriculture and farmers welfare के तहत आता है, इसने national seed research and training centre Varanasi Uttar Pradesh के साथ मिलकर national workshop on role of agri startups in honey value chain इसका आयोजन किया है। दूसरा देखें, नई दिल्ली में union minister for health and family welfare
chemical and fertilisers Mansukh Mandaviya, इन्होंने states UTs leadership meeting of the Indian Red Cross Society इसको इनॉग्रेट किया। तीसरा देखें union minister of state for Panchayati Raj Kapil Moreshwar Patil, इन्होंने national workshop on localisation of sustainable development goals in panchayat इसको इनॉग्रेट किया है पुणे में। Which company has been awarded National Energy Leader Award and Excellent Energy Efficient Unit Award from Confederation of Indian Industry Godrej Green Business Centre? भारतीय उद्योग परिसंघ गोदरेज ग्रीन बिजनेस सेंटर से किस कंपनी को राष्ट्रीय ऊर्जा लीडर पुरस्कार और उत्कृष्ट ऊर्जा कुशल इकाई पुरस्कार सम्मानित किया गया? ऑप्शन आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड। तो राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड इसको नेशनल एनर्जी लीडर अवार्ड दिया गया है और excellent energy efficient unit award भी इसको दिया गया है। किसके द्वारा दिया गया? Confederation of Indian Industry Godrej Green Business Centre के द्वारा। साथ ही आपको जानना चाहिए जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के तहत डिपार्टमेंट ऑफ ऑफिशियल लैंग्वेज है, तो इनके द्वारा इसी राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड को फर्स्ट प्राइज दिया गया है राजभाषा कीर्ति पुरस्कार की सी कैटेगरी में, यानी कि non Hindi speaking states of the India, इस कैटेगरी में इसको फर्स्ट प्राइज दिया गया है राजभाषा कीर्ति पुरस्कार में। साथ ही आपको जानना चाहिए जो राष्ट्रीय इस्पात निगम है इसकी सीएमडी अतुल, इसके सीएमडी अतुल भट्ट हैं, हेडक्वार्टर्स विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में है। एक और अवार्ड की बात कर लेते हैं, एनएमडीसी ने जीता है जो कि कंट्री का लार्जेस्ट आयरन और प्रोड्यूसर है। इसको national awards for excellence in CSR and sustainability ये दिया गया है ईटी असेंट के द्वारा बेंगलुरु में। जितने भी आज ये Current Affairs पढ़ रहे हैं ये सभी पीआईबी के Current Affairs हैं, इसलिए महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। National conference of state tourism ministers held in which state? राज्य पर्यटन मंत्रियों का राष्ट्रीय सम्मेलन किस राज्य में आयोजित किया गया? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा हिमाचल प्रदेश। तो देखिए तीन दिन का national conference of state tourism minister ये धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में हुआ है। टूरिज्म की ही बात करें तो एक और Current Affairs साथ में देख लेते हैं। देखिए इसमें अगर आप देखेंगे ये आर्टिकल जो पहले वाला मैंने आपको बताया अभी, national conference of state tourism minister, ये धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में हुआ। आप इसको खुद से पढ़ के देखें तो इसमें वही जो मिनिस्टर है अपना भाषण देते हैं, बताते हैं क्या क्या डेवलपमेंट हुआ है। तो इस तरह की न्यूज़ में केवल इतना ही हमारे काम का था, इसलिए मैंने एक लाइन में इसको आंसर कर दिया है। तो ये मन में संदेह ना रखें कि डिटेल में नहीं है, क्योंकि उस डिटेल की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है, इसलिए इतना ही इसके आपके काम के लायक था। अच्छा, दूसरा देखते हैं जो नोट करके लिखा है, तो union minister of tourism culture and development of north eastern region G Kishan Reddy, इन्होंने एक वर्चुअल कॉन्फ्रेंस लॉन्च की है नॉर्थ ईस्ट इंडिया में टूरिज्म सेक्टर को बूस्ट करने के लिए। इस कॉन्फ्रेंस का नाम है सिम्फोनी।
Gross direct tax collections for the financial year 2022-23 registered a growth of how much percent? वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए सकल प्रत्यक्ष कर संग्रह में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा 30%। देखिए जो gross collection of direct taxes रहा फिस्कल ईयर 22-23 के लिए ये 8,36,225 करोड़ रुपए का रहा है। यदि हम इसको फिस्कल ईयर 21-22 से कंपेयर करें तो वहाँ पर 6,42,287 करोड़ का रहा था। तो हम ये कह सकते हैं 2021-22 के मुकाबले दो हज़ार बाईस तेईस में 30% का यहाँ पर जो है इंक्रीज या ग्रोथ देखने के लिए मिला है जो डायरेक्ट टैक्सेस का ग्रोस कलेक्शन है। साथ ही अगर हम बात करें जो डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन है फिस्कल ईयर 22-23 के लिए, तो इसमें अगर हम नेट कलेक्शन की बात करें, ऊपर वाला तो ग्रोस कलेक्शन है, ये नेट कलेक्शन की अगर बात करें तो 7,00,669 करोड़ रुपए रहा। और यदि इसी यदि सेम हम 2021-22 की बात करें इस डायरेक्ट टैक्स नेट कलेक्शन की, तो ये 5,68,147 करोड़ रहा था। तो इसमें आप कह सकते हैं नेट कलेक्शन में 23% की ग्रोथ देखने के लिए मिली है। The Tata Memorial Centre Mumbai and which of the following have entered into a memorandum of understanding to drive excellence in cancer care in the country? Tata Memorial Centre Mumbai और निम्नलिखित में से किसने देश में कैंसर देखभाल में उत्कृष्टता लाने के लिए एक समझौते ज्ञापन में प्रवेश किया है? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा बालको मेडिकल सेंटर। तो टाटा मेमोरियल सेंटर मुंबई और वेदांता मेडिकल रिसर्च फाउंडेशन की flagship initiative Balco medical centre Raipur Chhattisgarh, इन्होंने एक एमओयू साइन किया है ताकि देश में जो कैंसर केयर है उसमें एक्सीलेंस पाई जा सके और उसको अच्छा बनाया जा सके, सुविधाएं दी जा सके कैंसर के ट्रीटमेंट में। Anupriya Patel, Minister of State for Commerce and Industry, attended 10th EAS EMM यानी कि East Asia Summit Economic Ministers Meeting in which country? वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री अनुप्रिया पटेल ने किस देश में 10वीं EAS EMM बैठक में भाग लिया? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है कंबोडिया। तो अनुप्रिया पटेल क्या है? Minister of State for Commerce and Industry है। इन्होंने सियाम रीप सिटी कंबोडिया में टेंथ EAS EMM यानी कि East Asia Summit Economic Ministers Meeting में पार्टिसिपेट किया है। इस मीटिंग में जो 10 आसियान कंट्रीज हैं उन्होंने पार्टिसिपेट किया, साथ ही 8 पार्टनर कंट्रीज जैसे Australia, China, India, Japan, New Zealand, Republic of Korea, Russian Federation and USA ने पार्टिसिपेट किया है। A 3-day international conference Aangan 2022 is organized by which among the following? निम्नलिखित में से किसके द्वारा 3 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आंगन 2022 आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा Indo Swiss building energy efficiency project.
देखिए, एक तीन दिन की इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई जिसका नाम है आंगन 2020, यानी कि augmenting nature by green affordable new habitat. तो इसका सेकंड एडिशन रहा और टाइटल क्या रहा, making the zero carbon transition in buildings. ये हाल ही में संपन्न हुई है कॉन्फ्रेंस। किसके द्वारा ऑर्गेनाइज की गई? ये ऑर्गेनाइज की गई ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी और स्विस एजेंसी फॉर डेवलपमेंट और कोऑपरेशन के द्वारा। किसके तहत? Indo Swiss building energy efficiency project BEEP के द्वारा। तो यही हमारा ऑप्शन था। तो इसका मकसद वही था जो भारत ने टारगेट बनाए हुए हैं, जैसे पंचामृत टारगेट है जिसमें कि ये एक टारगेट ये भी है कि 2070 तक हम नेट जीरो अचीव कर लेंगे। तो इसी तरह के जो टारगेट्स हैं किस तरह से उनको अचीव किया जा सकता है उसी बारे में डिस्कस किया गया है। Naresh Kumar who passed recently was a noted player of which sport. Naresh Kumar जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस खेल के प्रसिद्ध खिलाड़ी थे? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा टेनिस। तो देखिए Naresh Kumar Indian tennis player थे और 1989 से 1993 तक इंडिया डेविस कप टीम के ये कैप्टन भी रहे हैं। इन्होंने साल उन्नीस सौ उनहत्तर में जो एशियन चैंपियनशिप हुई उसमें अपना फाइनल टूर्नामेंट खेला था। और आपको जानना चाहिए आगे कि द्रोणाचार्य अवार्ड मिला इन्हें साल 2000 में, अर्जुन अवार्ड भी इन्होंने जो है प्राप्त किया था। इनका हाल ही में निधन हो गया 93 की एज में कोलकाता में। साथ ही इसी तरह की और Obituary हम देख लेते हैं यहीं पर साथ में, ताकि आपको आसानी से याद रहे। प्रेसिडेंट ऑफ काशी विद्वत परिषद प्रोफेसर राम यत्न शुक्ला, इनका भी हाल ही में निधन हुआ। श्रीमद पंचखंड पीठाधीश्वर आचार्य धर्मेंद्र, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। तो ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि PIB में न्यूज़ थी और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जो है अपना दुख व्यक्त किया है इन सभी के निधन पर, तो इसलिए ये महत्वपूर्ण हो जाती है। As per the India Ratings and Research, India's current account deficit widened to what percent of GDP in quarter first of fiscal year 23? India Ratings and Research के अनुसार भारत का चालू खाता घाटा फिस्कल ईयर 23 के क्वार्टर फर्स्ट में सकल घरेलू उत्पाद के कितने प्रतिशत तक बढ़ गया? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन भी है 3.4%। तो देखिए इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने ये कहा है कि जो फिस्कल ईयर 23 का फर्स्ट क्वार्टर है, अप्रैल से जून तक का जो क्वार्टर है, इसमें भारत की जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो बढ़ गई है, जीडीपी की 3.4% हो गई है। टोटल कितनी हुई? 28.4 बिलियन यूएस डॉलर। और यदि हम जो फिस्कल 22 का जो फोर्थ क्वार्टर था जनवरी से मार्च तक का, उसमें बात करें तो ये केवल 13.4 बिलियन यूएस डॉलर थी, यानी कि जीडीपी का 1.5% थी। और अब कितनी हो गई है जीडीपी का? 3.4%। इसी तरह का एक estimate bank of America securities ने भी बताया है। इन्होंने कहा है कि जो ये आ, हमारा जो ये वाला फिस्कल चल रहा है फिस्कल 23, इसमें जो भारत की करंट अकाउंट डेफिसिट है ये 105 बिलियन यूएस डॉलर रहेगी, यानी कि जीडीपी की 3% रहेगी।
Ayushman Bharat digital mission that crossed 1 crore digitally linked health records was launched on which date? Ayushman Bharat digital mission जिसने एक करोड़ डिजिटल रूप से जुड़े स्वास्थ्य रिकॉर्ड को पार कर लिया, किस तारीख को लॉन्च किया गया था? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है ट्वेंटी सेवन्थ सितंबर 2021। तो देखिए भारत ने यहाँ पर एक माइलस्टोन अचीव किया है और जो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन है इसने वन करोड़ digitally linked health records का आंकड़ा पार कर लिया है। आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन को 27 सितंबर 2021 में लॉन्च किया था और यूनियन कैबिनेट ने ये स्कीम को 1600 करोड़ रुपए के बजट से शुरू किया पाँच साल के लिए। और इसके लिए जो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन है ए बी डी एम, इसके इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी कौन है? नेशनल हेल्थ अथॉरिटी एन एच ए। अच्छा, साथ ही जो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन है इसको पायलट बेसिस पर भी शुरू किया गया सिक्स यूनियन टेरिटरीज में, Ladakh, Chandigarh, Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu, Puducherry and Andaman and Nicobar islands and Lakshadweep में। और सक्सेसफुल रहा है जब पायलट प्रोजेक्ट जो चालू किया गया आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन का, ये सक्सेसफुल रहा है। बाकी आपको जानना चाहिए ये जो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन है ए बी डी एम है, इसके तहत सिटीजन्स अपनी एक आभा आईडी बना सकते हैं, यानी कि Ayushman Bharat health account numbers create कर सकते हैं और इसके थ्रू ही जितना भी उनका डिजिटल हेल्थ रिकॉर्ड है वो सब लिंक्ड रहेगा। Who has been appointed as the Director General of Indian Council of Medical Research ICMR? भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा राजीव बहल। सेंट्रल गवर्नमेंट ने राजीव बहल, जो कि फिलहाल डब्ल्यू एच ओ में पोस्टेड हैं, इन्हें Indian Council of Medical Research यानी कि आई सी एम आर का डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया है। साथ ही डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ रिसर्च में सेक्रेटरी भी अपॉइंट किया है तीन साल के लिए। आपको जानना चाहिए आई सी एम आर जो कि न्यू दिल्ली बेस्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है, ये भारत में एक अपेक्स बॉडी है, शीर्ष ऑर्गेनाइजेशन है। किसके लिए? बायोमेडिकल रिसर्च के फॉर्मुलेशन के लिए, कोऑर्डिनेशन के लिए एंड प्रमोशन के लिए। Who inaugurated the integrated cryogenic engine manufacturing facility of Hindustan Aeronautics Limited in Bengaluru? Bengaluru में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की एकीकृत क्रायोजेनिक इंजन निर्माण सुविधा का उद्घाटन किसने किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा द्रौपदी मुर्मू। तो हमारी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू, इन्होंने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की integrated cryogenic engine manufacturing facility को इनॉग्रेट किया है।
बेंगलुरु कर्नाटक में। साथ ही बेंगलुरु में ही इन्होंने South Zone Institute of Virology इसकी भी आधारशिला रखी है। आपको जानना चाहिए कि भारत पूरे वर्ल्ड में सिक्स्थ ऐसा नेशन है जिसके पास अपनी क्रायोजेनिक इंजन्स बनाने की क्षमता है, कैपेबिलिटी है। अगर हम बात करें हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की, तो हाल ही में एडिशनल चार्ज दिया गया है इसके चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर के लिए सी बी अनंत कृष्णन को। हेडक्वार्टर इसका बेंगलुरु कर्नाटक में ही है। Union Bank of India inaugurated the Ethical Hacking Lab at the Cyber Security Center of Excellence in which city? Union Bank of India ने किस शहर में साइबर सुरक्षा उत्कृष्टता केंद्र में एथिकल हैकिंग लैब का उद्घाटन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा हैदराबाद। तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की managing director and CEO A Manimekalai, इन्होंने हैदराबाद में cyber security centre of excellence में एथिकल हैकिंग लैब को इनॉग्रेट किया है। तो ये जो एथिकल हैकिंग लैब है, इसका मकसद यही है कि जो बैंक की इंफॉर्मेशन सिस्टम है, जो डिजिटल एसेट्स हैं, जो चैनल्स हैं, उनको सेव किया जा सके, यानी कि साइबर सुरक्षा उनको दी जा सके, किसी भी तरह का साइबर थ्रेट्स हो तो उससे निपटा जा सके। बाकी आप जानते हैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के बारे में, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है, टैगलाइन है good people to bank with, MD and CEO A Manimekalai हैं, जैसे कि हमने अभी देखा है। हाल ही में हमने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया से संबंधित एक करंट अफेयर पढ़ा था कि इसने किसान क्रेडिट कार्ड के एंड टू एंड डिजिटल डिजिटलाइजेशन को लॉन्च किया है, इसके प्रोसेस को लॉन्च किया है। साथ ही हमने ये भी देखा था, एक अगस्त की ये बात है, न्यूज़ है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने industry first dedicated man focused committee launch की है, एम्पावर हिम। तो इस तरह की कमेटी लॉन्च की है एम्पावर हिम। तो ये क्या है, जो भी स्टाफ है तो किसी तरह की परेशानी हो, किसी इंडिविजुअल को कोई समस्या हो तो उनसे बातचीत की जा सके, इस तरह की ये एक इनकी जो है कमेटी है, इसका नाम है एम्पावर हिम। तो ये इसने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने अपना जो एचआर इनिशिएटिव है जिसका नाम प्रेरणा है, इसके तहत लॉन्च किया है। तो ये याद रखिएगा आप, एक तो प्रेरणा किससे संबंधित है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया से, एम्पावर हिम इस तरह की मैन फोकस्ड कमेटी किसने लॉन्च की है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने। Which cross-border payments company has partnered with NPCI International Payments Limited to allow merchants in India with UPI ID make and accept cross-border payments? किस क्रॉस बॉर्डर भुगतान कंपनी ने NPCI इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड के साथ भागीदारी की है ताकि भारत में यूपीआई आईडी वाले व्यापारियों को सीमा पार से भुगतान करने और स्वीकार करने की अनुमति मिल सके? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, टेरा पे।
तो क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स कंपनी है टेरापे, इसका हेडक्वार्टर्स यूनाइटेड किंगडम में है। इसने हाल ही में National Payments Corporation of India की जो इंटरनेशनल आर्म है एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड, जिसे एनआईपीएल शॉर्ट में बोलते हैं, तो इसके साथ एक पार्टनरशिप की है जिसके तहत जो भी भारत में मर्चेंट्स हैं, व्यापारी हैं, जिनके पास अपनी यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस यानी कि यूपीआई आईडी है, तो वे क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो वही दिया गया है यहाँ पर, जिन कस्टमर्स, जो कस्टमर्स हैं जिनके पास एक्टिव यूपीआई आईडी है तो उनको कनेक्ट करेगा जो भी मर्चेंट्स हैं उनके साथ। तो टेरापे जहाँ जहाँ भी अपने क्यूआर कोड्स जो है उपलब्ध कराता है तो वहाँ से जो है पैसा भेजा भी जा सकता है और लिया भी जा सकता है। अगर हम वर्ल्ड वाइड बात करें तो मतलब पूरे मतलब भारत से बाहर। एनपीसीआई की बात करें, एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड की अगर हम बात करें तो 3 अप्रैल 2020 में इसको इनकॉर्पोरेट किया गया था और ये होली ओन सब्सिडरी है National Payments Corporation of India की, एनपीसीआई की। Which airport has received the Airport Service Quality Award 2022 for implementation of Mission Safeguarding in 2021-22? 2021-22 में मिशन सेफगार्डिंग के कार्यान्वयन के लिए किस हवाई अड्डे को एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी अवार्ड 2022 प्राप्त हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड इसने हाल ही में एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी अवार्ड 2022 जीता है। ये अवार्ड एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा इंस्टीट्यूट किया गया है। किस लिए जीता है award? For implementation of mission safeguarding programme in 2021-22। तो मिशन सेफगार्डिंग प्रोग्राम को इसने इम्प्लीमेंट किया पेंडेमिक के दौरान, इसीलिए ये अवार्ड दिया गया है। आपको जानना चाहिए जो अवार्ड है 5 to 15 million passenger category में इसको दिया गया। Which state government will launch its own health insurance scheme called the Chief Minister's Health Insurance Scheme on 1st of October? एक अक्टूबर को कौन सी राज्य सरकार मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना नामक अपनी स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा नागालैंड। तो नागालैंड गवर्नमेंट जल्द ही अपनी एक हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम लॉन्च करने वाली है जिसका नाम है Chief Minister's Health Insurance Scheme CMHIS। कब लॉन्च करेगा? फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को। तो इसका मकसद यही है, जो भी राज्य के बोनाफाइड सिटीजन्स हैं तो जो हॉस्पिटल एक्सपेंसेस हैं वो कम किए जा सकें। इसके तहत जो भी नागरिक है राज्य का, उसमें जो भी फैमिली है राज्य की, उसमें 5 लाख रुपीस पर फैमिली पर ईयर का इसमें इंश्योरेंस कवरेज दिया जाएगा। नागालैंड के बारे में बात करें, कैपिटल कोहिमा है, चीफ मिनिस्टर नेफियो रियो हैं, गवर्नर है जगदीश मुखी, एडिशनल चार्ज इनके पास है। और हॉर्नबिल फेस्टिवल यहाँ पर मनाया जाता है, कई बार एग्जाम का फेवरेट है, एग्जाम में पूछा जाता है। माउंट सारामती यहाँ की हाईएस्ट पीक है। जूको वैली है यहाँ पर नागालैंड और मणिपुर के बॉर्डर में, बहुत सुंदर वैली है, देखिएगा आप इसकी इमेजेस।
तो ये भी पूछ ले जाते हैं। Which state cabinet approved tutor scheme for children in the age group of 3 to 6? किस राज्य कैबिनेट ने 3 से 6 आयु वर्ग के बच्चों के लिए ट्यूटर योजना को मंजूरी दी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश की जो स्टेट कैबिनेट है इसने Himachal Pradesh early childhood care and education tutor scheme 2022 को अपनी मंजूरी दे दी है। ये स्कीम जो भी राज्य के प्राइमरी गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल्स हैं उसमें 3 से 6 एज ग्रुप के जो भी बच्चे हैं उनके पर उन पर लागू रहेगी। तो इसका मकसद यही है कि बच्चों की पढ़ाई के साथ साथ उनका सर्वांगीण विकास भी हो सके, एक हेल्थी डेवलपमेंट उनमें हो सके। हिमाचल प्रदेश की बात करें, गवर्नर राजेंद्र आर्लेकर हैं, चीफ मिनिस्टर जयराम ठाकुर हैं, कैपिटल शिमला है। Which state government has decided to use portable device Saans to stop neonatal deaths? किस राज्य सरकार ने नवजात मृत्यु दर को रोकने के लिए पोर्टेबल डिवाइस सांस का उपयोग करने का निर्णय लिया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, आसाम। तो देखिए हाल ही में ये जो सांस इस तरह का जो ये स्पेशल इक्विपमेंट है इसको पायलट बेसिस पर यूज़ किया गया और काफ़ी सफल ये रहा है। तो इसी वजह से अब असम गवर्नमेंट चाहती है कि जो राज्य में नियोनेटल मोर्टेलिटी है, यानी कि नियोनेटल का मतलब होता है नवजात शिशु, तो उसकी मृत्यु दर जो है उसको कम किया जा सके इस डिवाइस के जरिए, सांस। तो ये क्या है? ये एक एयर प्रेशर मशीन है जिसको Bengaluru based startup in Excel technologies ने बनाया है। तो असम गवर्नमेंट इसको हॉस्पिटल्स में यूज़ करेगा। तो ये एक portable neonatal continuous positive air pressure system है और जो भी इन्फेंट्स होते हैं जिनका बिल्कुल तुरंत जन्म हुआ होता है तो उनको एक life life saving breathing support ये प्रोवाइड कराता है। तो इस सांस इक्विपमेंट के डेवलपमेंट के लिए ये जो इन एक्सेल टेक्नोलॉजीज है ये समृद्ध health care blended finance facility के साथ अब हाथ मिला रही है ताकि ये उपकरण प्रोवाइड किए जा सकें। बाकी आप जानते हैं आसाम के बारे में, कैपिटल दिसपुर है, गवर्नर जगदीश मुखी हैं, चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा है। Which state government will launch a special campaign called Hamar Beti Hamar Maan, Our Daughters Our Honor? कौन सी राज्य सरकार हमर बेटी हमर मान, हमारी बेटियां हमारा सम्मान नामक एक विशेष अभियान शुरू करेगी? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट जल्द ही एक स्पेशल कैंपेन लॉन्च करने वाली है जिसका नाम है हमर बेटी हमर मान, यानी कि आर डॉटर्स आर ऑनर। तो किस लिए लॉन्च कर रही है? जो गर्ल्स हैं, जो विमेन हैं, उनकी सेफ्टी के लिए, उनके प्रोटेक्शन के लिए।
तो इसी स्कीम के तहत विमेन पुलिस पर्सनल, कोई भी वुमेन पुलिस कांस्टेबल या फिर और कोई, ये स्कूल्स एंड कॉलेजेस में सभी डिस्ट्रिक्ट जो हैं छत्तीसगढ़ के, उनके स्कूल्स एंड कॉलेजेस में विजिट करेंगे और गर्ल्स को उनके लीगल राइट्स के बारे में एजुकेट करेंगे। जल्दी गवर्नमेंट एक हेल्पलाइन नंबर भी लॉन्च करेगा, जो भी कंप्लेंट्स हैं, मिसबिहेवियर, मॉलेस्टेशन और भी जो क्राइम होते हैं वीमेन के खिलाफ, उनके, उनकी कंप्लेन, कंप्लेंट्स के लिए एक हेल्पलाइन नंबर लॉन्च करेगा। छत्तीसगढ़ की बात करें, कैपिटल रायपुर है, चीफ मिनिस्टर भूपेश बघेल हैं, गवर्नर अनुसुईया उइके हैं। Which Indian Sign Language Dictionary mobile application has been launched by the central government? केंद्र सरकार द्वारा कौन सा भारतीय सांकेतिक भाषा डिक्शनरी मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा साइन लर्न। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने Indian sign language dictionary mobile application, जिसका नाम साइन लर्न है, इसमें दस हज़ार वर्ड्स हैं, इसको लॉन्च किया है। आपको बता दें ये ऐप लॉन्च किया गया minister of state for social justice and empowerment Pratima Bhoumik के द्वारा। तो ये जो साइन लर्न, ये जो एप्लीकेशन है, ये Indian sign language research and training centre की जो इंडियन साइन लैंग्वेज डिक्शनरी है उस पर आधारित है। World Bank has approved 350 million US dollar loan to which state government for better health services. विश्व बैंक ने बेहतर स्वास्थ्य सेवाओं के लिए किस राज्य सरकार को 350 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण की मंजूरी दी है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन ए है गुजरात। तो वर्ल्ड बैंक ने यहाँ गुजरात के लिए 350 मिलियन यूएस डॉलर यानी कि दो हज़ार आठ, दो हज़ार आठ सौ बत्तीस करोड़ से ज़्यादा तक का लोन यहाँ पर गुजरात सरकार के, गुजरात सरकार के लिए अप्रूव कर दिया है, ताकि गुजरात सरकार जो भी अपने हेल्थ सर्विसेज से संबंधित प्रोजेक्ट्स हैं उनको पूरा कर सके। बाकी आपको जानना चाहिए जो फंडिंग है ये International Bank of Reconstruction and Development IBRD के थ्रू आएगी। मैच्योरिटी पीरियड 18 ईयर्स का है, ग्रेस पीरियड भी है साढ़े पाँच साल का। तो ये जो लोन अमाउंट है ये स्टेट गवर्नमेंट का जो system reform endeavours for transformed health achievement in Gujarat यानी कि श्रेष्ठ जी प्रोग्राम है, तो इसके थ्रू इसको यूटिलाइज किया जाएगा। तो याद रखिएगा ये किसका प्रोग्राम है, श्रेष्ठ जी गुजरात का। Which country's navy test fired Gabriel 5 anti ship missile from SAR 6 corvette? किस देश की नौसेना ने सार सिक्स कॉवेट से Gabriel V anti ship missile का परीक्षण किया? सही आंसर ऑप्शन ए है इसराइल। तो देखिए इसराइल नेवी ने एक Gabriel V anti ship missile system को जो है टेस्ट फायर किया है। आपको बता दें ये फर्स्ट एंटी शिप मिसाइल है जिसको, जिसको इसराइल ने अपने नए सार सिक्स कोविड से लॉन्च किया है इसराइली नेवी ने। कोविड का मतलब होता है एक छोटी वारशिप। ये एक जो गैब्रियल 5 है ये एक advanced long range sea launched missile system है।
Name the author of the best selling Wolf Hall trilogy who has died aged 70। सर्वाधिक बिकने वाली वुल्फ हॉल ट्रायोलॉजी के लेखक का नाम बताइए जिनका 70 वर्ष की आयु में हाल ही में निधन हो गया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, डैम हिलरी मेंटल। तो देखिए डैम हिलरी मेंटल जो कि ऑथर हैं बेस्ट सेलिंग वॉल्फ हॉल की, इनका हाल ही में 70 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। इन्होंने दो बार बुकर प्राइज जीता है, एक तो 2009 में वॉल्फ हॉल के लिए और दूसरा 2022 में इस ब्रिंग अप द बॉडीज़ के लिए। आपको जानना चाहिए जो ये जो थर्ड एडिशन इसका रहा वॉल्फ हॉल ट्रायोलॉजी का the mirror and the light, ये 2020 में पब्लिश हुआ था और क्रिटिक्स द्वारा काफ़ी पसंद भी किया गया। बेस्ट सेलर रहा फिक्शन कैटेगरी में और बुकर प्राइज 2022 की लिस्ट में भी ये जो है शामिल रहा था, मतलब जो नॉमिनेशन होता है उनकी लिस्ट में शामिल रहा। Which company announced a partnership with UNICEF India for Poshan Maah 2022? पोषण माह 2022 के लिए किस कंपनी ने यूनिसेफ इंडिया के साथ भागीदारी की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन डी है Vitamin Angels. So Vitamin Angels India ने यूनिसेफ इंडिया के साथ पार्टनरशिप अनाउंस की है पोषण माह 2022 के लिए। तो इसके तहत जो भी विटामिन एंजल पार्टनर्स हैं ये 160 एक्टिविटीज़ होस्ट करेंगे पूरे देश भर में, न्यूट्रन न्यूट्रिशन रिलेटेड अवेयरनेस लोगों में पैदा करेंगे। Which ministry has launched the Swachh Toycathon as a part of the Swachh Amrit Mahotsav? Swachh Amrit Mahotsav के एक भाग के रूप में किस मंत्रालय ने स्वच्छ टॉयकाथन लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है Ministry of Housing and Urban Affairs. Ministry of Housing and Urban Affairs इन्होंने स्वच्छ अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में स्वच्छ टॉयका टॉयकाथॉन इसको लॉन्च किया है, जो कि 14 दिन तक चलने वाली एक क्लीनलीनेस एक्टिविटी है। आपको जानना चाहिए स्वच्छ टॉयकाथॉन 2022 ये एक यूनिक कंपटीशन है जहां पर ड्राई वेस्ट से टॉयज बनाने हैं। Centre for Creative Learning IIT Gandhinagar ये इस स्वच्छ टॉयकाथॉन के लिए नॉलेज पार्टनर रहेगा। Which group has signed the humanitarian assistance and disaster relief HADR partnership guidelines on the sidelines of UNGA in New York? किस समूह ने न्यूयॉर्क में UNGA के मौके पर मानवीय सहायता और आपदा राहत साझेदारी दिशा निर्देशों पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर यहाँ ऑप्शन डी रहने वाला है, क्वाड। तो देखिए क्वाड ग्रुपिंग ने यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली की जो बैठक हुई न्यूयॉर्क में, तो इसी के साइडलाइन में एक अपनी बैठक की और यहाँ पर humanitarian assistance and disaster relief HADR partnership पर साइन किया है। ये मीटिंग यूनाइटेड स्टेट्स द्वारा होस्ट की गई थी और Union Minister of External Affairs S Jaishankar जो कि 10 दिन की ऑफिशियल विजिट पर हैं यूनाइटेड स्टेट्स में, इन्होंने भी इस मीटिंग में पार्टिसिपेट किया है।
क्वाड के बारे में आप जानते हैं, क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग जिसे शॉर्ट में क्वाड बोलते हैं, तो Australia, India, Japan and United States इसमें शामिल हैं। और साल 2007 में जापानीज प्राइम मिनिस्टर, तब के Japanese prime minister Shinzo Abe, जिनको हाल ही में असैसिनेट कर दिया गया है, इनके द्वारा इस तरह का एक ग्रुप बनाने का प्रस्तावना रखी गई थी। Who has been honored with the first ever Queen Elizabeth II Woman of the Year Award? पहले क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय वुमन ऑफ द ईयर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है सुएला ब्रेवरमैन। तो ब्रिटेन की इंडियन ओरिजिन होम सेक्रेटरी हैं ये सुएला ब्रेवरमैन। तो इन्हें first ever Queen Elizabeth second woman of the year award के लिए चुना गया है। कहाँ पर? ट्वेंटीथ एशियन अचीवर्स अवार्ड्स में, जो कि लंदन में संपन्न हुए हैं। आपको जानना चाहिए 2022 में ही इस यानी कि इस साल प्रीति पटेल को इन्होंने रिप्लेस किया है होम सेक्रेटरी के रूप में। और भी कई सारे अवार्ड्स मिले, जैसे आर्ट एंड कल्चर मिला नमित मल्होत्रा को, business person of the year मिला शामिल एंड कवि ठकरार को ठकरार को, और कम्युनिटी सर्विस डॉक्टर जरीन रूही अहमद को। इस तरह से कई सारे मिले। Entrepreneur of the year Sherry Vaswani को, तो ये देख सकते हैं आप। The International Day for Universal Access to Information is celebrated on which day? सूचना की सार्वभौमिक पहुंच के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है September twenty eighth. International Day for Universal Access to Information, इसको 15 अक्टूबर 2019 को प्रोक्लेम किया गया था। इसकी घोषणा की गई थी seventy seventy fourth UN General Assembly में। नवंबर 2015 में ये जो इसको जो है इनोग्रेट किया गया था और सबसे पहली बार ये 28 सितंबर 2016 को जो है मनाया गया। आपको जानना चाहिए इसका थीम क्या रहेगा इस बार 2022 के लिए, artificial intelligence, e governance and access to information. Bandaru Wilson Babu has been appointed as the next ambassador of India to which country? Bandaru Wilson Babu को किस देश में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा मेडागास्कर। तो देखिए बंदारू विल्सन बाबू ये मेडागास्कर में भारत के अगले एम्बेसडर होंगे। मेडागास्कर के बारे में आपको जानना चाहिए, यहाँ की कैपिटल एंटानानारिवो है और यहाँ की करेंसी है Malagasy ariary. Giorgia Meloni is set to become which country's first women prime minister? Giorgia Meloni किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनने के लिए तैयार हैं? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है इटली।
तो देखिए जॉर्जिया मेलोनी ये इटली की फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर बनने वाली हैं। इनकी पार्टी ने यहाँ पर मेजोरिटी हासिल कर ली है। आपको जानना चाहिए पॉलिटिशियन होने के साथ साथ एक जर्नलिस्ट भी हैं और Brothers of Italy political party इसका नेतृत्व करती हैं 2014 से। साथ ही European Conservatives and Reformist Party इसकी भी प्रेसिडेंट है साल 2020 से। याद रखिएगा Brothers of Italy political party संबंधित है ये। बाकी आप जानते हैं इटली के बारे में, कैपिटल रोम है, करेंसी यूरो है। Which company has signed a memorandum of understanding with Brazilian oil major Petrobras to diversify its crude oil sourcing? किस कंपनी ने अपने कच्चे तेल की सोर्सिंग में विविधता लाने के लिए ब्राजील की प्रमुख तेल कंपनी पेट्रोब्रास के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है, भारत पेट्रोलियम। तो Bharat petroleum corporation limited BPCL इसने एक एमओयू साइन किया है, ब्राजील की एक ऑयल कंपनी है पेट्रोब्रास, इसके साथ। तो ये एमओयू जो है बीपीसीएल के जो चेयरमैन है अरुण कुमार सिंह, इनके द्वारा साइन किया गया, जो अपने काउंटर पार्ट हैं ब्राज़ील में, इनके साथ, जो पेट्रोब्रास के सीईओ हैं कायो पेज दे एंड्रादे, इनके साथ। Ministry of Environment, Forest and Climate Change is going to launch Swachh Vayu Sarvekshan that promotes ranking of how many cities in the country for implementing city action plans. पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय स्वच्छ वायु सर्वेक्षण शुरू करने जा रहा है, जो शहर की कार्य योजनाओं को लागू करने के लिए देश में कितने शहरों की रैंकिंग को बढ़ावा देता है। सही आंसर ऑप्शन सी है 131। तो Ministry of Environment, Forest and Climate Change ये स्वच्छ वायु सर्वेक्षण लॉन्च करने वाला है, जिसमें कि जो नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम है तो उसके लिए जो सिटीज़ हैं वो कितना रेडी हैं उस हिसाब से रैंकिंग प्रोवाइड कराएगा। तो ये 131 सिटीज़ के लिए लॉन्च किया गया है स्वच्छ वायु सर्वेक्षण, एक तरह का सर्वेक्षण किया जाएगा। एम वही है, हम सभी जानते हैं नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम में हमारा एम क्या है कि 2025-26 तक जो एयर पोल्यूशन है उसको 40% तक जो है रिड्यूस करना। तो इस सर्वे में जो 131 सिटीज़ हैं इनको कैटेगराइज किया गया है तीन ग्रुप्स में पॉपुलेशन के हिसाब से। सैंतालीस सिटीज़ तो फर्स्ट ग्रुप में है जिनकी पॉपुलेशन 10 लाख से ज़्यादा है, 44 सिटीज़ ऐसी हैं जो सेकंड ग्रुप में है, पॉपुलेशन 3 से 10 लाख के बीच में, थर्ड ग्रुप में 40 सिटीज़ हैं जिनकी पॉपुलेशन 3 लाख से कम है। S and P Global Ratings has retained its 2022-23 growth projection for India's economy at what percent? S and P Global Ratings ने भारत की अर्थव्यवस्था के लिए अपने 2022-23 के विकास अनुमान को कितने प्रतिशत पर बरकरार रखा है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है 7.3%।
तो S and P global ratings, इसने भारत के जो इकोनॉमी फोरकास्ट है, जो जो जीडीपी ग्रोथ फोरकास्ट है 2022-23 के लिए, उसको जो है सेम रखा है, रिटेन रखा है 7.3%। अच्छा, इसी के साथ आपको और भी जान लेना चाहिए, जैसे organisation for economic cooperation and development OECD है, इसने फिस्कल 23 यानी कि 2022-23 के लिए 6.9% बताया है। आरबीआई ने 7.2% बताया है सेम फिस्कल 23 के लिए। साथ ही आपको जानना चाहिए अप्रैल से जून का जो क्वार्टर था उसमें 13.5% से हमारी इकोनॉमी एक्सपेंड हुई है, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। साथ ही फिच रेटिंग्स ने भी अपना जो प्रोजेक्शन है उसको घटा दिया है, पहले 7.8% बताया था फिस्कल 23 के लिए और अब 7% कर दिया है। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भी अपने प्रोजेक्शन में जो प्रोजेक्शन को कट किया है, पहले 7.5% बताया था, अब 7% कर दिया है। इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने भी अपने प्रोजेक्शन को 7% से घटाकर 6.9%, 6.9% कर दिया है। एस एंड पी के बारे में आपको जानना चाहिए, जो big three credit rating agencies हैं उनमें से एक है, बाकी के दो कौन है, मूडीज और दूसरा है फिच रेटिंग्स। हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क सिटी यूनाइटेड स्टेट्स में है। Who will be conferred the Dada Saheb Phalke award for 2020? 2020 के लिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है, आशा पारेख। 2022 माफ़ कीजिएगा 2020 के लिए दादा साहेब फाल्के अवार्ड ये वेटरन एक्टर आशा पारेख को दिया जाएगा। आप सभी जानते हैं दादा साहेब फाल्के इंडियन सिनेमा में कंट्रीब्यूशन के लिए दिया जाता है। 30 सितंबर को आशा पारेख प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू से 68th नेशनल फिल्म अवार्ड के दौरान ये अवार्ड प्राप्त करेंगी। आपको जानना चाहिए इनका नाम रिकमेंड किया गया एक जूरी के द्वारा। इस जूरी में कौन कौन शामिल रही? आशा भोसले, हेमा मालिनी, पूनम ढिल्लों, उदित नारायण एंड टी एस नागाभरणा। तो 5 मेंबर जूरी ये रही थी। साथ ही आपको जानना चाहिए आशा पारेख इनको साल उन्नीस सौ बयानवे में पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया। अगर हम बात करें दादा साहब फाल्के पुरस्कार की तो उन्नीस सौ उनहत्तर यानी कि 1969 में इसका गठन किया गया था। सबसे पहली बार देविका रानी को ये दिया गया। इसमें स्वर्ण कमल मेडल मिलता है, एक शॉल मिलता है और 10 लाख रुपए का कैश प्राइस दिया जाता है। Who among the following has not been conferred the Lata Mangeshkar award? निम्नलिखित में से किसे लता मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित नहीं किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, सुनिधि चौहान। इसका मतलब क्या हुआ, जो कुमार सानू है, आनंद मिलिंद है और शैलेंद्र सिंह है, इनको लता मंगेशकर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। चलिए डिटेल में देखेंगे तो नेशनल लता मंगेशकर अवार्ड ये अलग-अलग सालों के लिए दिए गए हैं इस बार। तो कुमार सानू को 2021 के लिए, शैलेंद्र सिंह को 2019 के लिए और म्यूजिक कंपोजर आनंद मिलिंद को 2020 के लिए दिया गया है। यह अवार्ड जो इंदौर है, जो लता मंगेशकर जी का बर्थ प्लेस है, वहाँ पर दिया गया इनकी बर्थ एनिवर्सरी के दिन 28 सितंबर को लता मंगेशकर जी की बर्थ एनिवर्सरी रही।
आपको जानना चाहिए इसमें 2 लाख रुपए का कैश प्राइस दिया जाता है। लता मंगेशकर जी संबंधित एक और न्यूज़ है, यहीं पर मैंने इसके साथ क्लब कर दी है। तो देखिए इनकी एक बुक है लता मंगेशकर जी के ऊपर, लता सुरगाथा। तो इसका जो इंग्लिश ट्रांसलेशन है ये जनवरी 2023 में रिलीज़ किया जाएगा। और ये जो इंग्लिश में ट्रांसलेशन है ये किसके द्वारा किया गया? ईरा पांडे के द्वारा। पेंगुइन रैंडम हाउस इंडिया ने अनाउंसमेंट की है इंग्लिश ट्रांसलेशन की। ओरिजिनली ये जो पुस्तक है ये हिंदी में लिखी गई है यतीन्द्र मिश्रा के द्वारा। What is the theme for World Heart Day 2022 celebrated on September 29? 29 सितंबर को मनाए जाने वाले विश्व हृदय दिवस 2022 की थीम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, use heart for every heart. तो देखिए वर्ल्ड हार्ट डे ये हर साल 29 सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन के द्वारा। तो सबसे पहले जो world heart world health federation के जो प्रेसिडेंट रहे एंटोनी बाय डे लूना, इनके द्वारा इस डे की कल्पना की गई थी। आपको जानना चाहिए 2022 में वर्ल्ड हार्ट डे का थीम है use heart for every heart. साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए 29 सितंबर को ही international day of awareness on food loss and waste reduction ये भी ऑब्जर्व किया जाता है। Who has been appointed as the next chief of defence staff CDS? अगले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान रिटायर्ड। तो देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंसमेंट की है कि लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान रिटायर्ड ये next chief of defence staff रहेंगे, यानी कि सीडीएस रहेंगे। साथ ही ये डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स में secretary to government of India के तौर पर भी कार्य करेंगे। आपको जानना चाहिए कि हमारे जो first chief of defence staff रहे जनरल बिपिन रावत, ये तमिलनाडु में चॉपर क्रैश के दौरान इनकी मृत्यु हो गई थी और इन्होंने अपना कार्यभार 1 जनवरी 2020 को संभाला था। तो लगभग 9 महीने बाद, इनकी मृत्यु के 9 महीने बाद अब ये फ्रेश Appointment की गई है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की। आपको जानना चाहिए जो लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान है ये रिटायर्ड जनरल ऑफिसर हैं इंडियन आर्मी के और general officer commanding in chief eastern command के तौर पर कार्य कर चुके हैं। साल 1981 में ये 11 गोरखा राइफल्स जो इंडियन आर्मी की एक कमांड है उसमें कमीशन किए गए थे।
अगर हम बात करें चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की, तो ये सीनियर मोस्ट ब्यूरोक्रेट होता है डिफेंस मिनिस्ट्री में और हाईएस्ट रैंकिंग यूनिफॉर्म्ड ऑफिसर होता है on active duty in the Indian military. आपको जानना चाहिए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है ये मिनिस्टर ऑफ डिफेंस का चीफ मिलिट्री एडवाइजर भी होता है। ये क्वेश्चन हाल ही में एग्जाम में पूछा गया था और कई एस्पिरेंट्स इसको गलत करके आए हैं। तो पूछा गया था कि जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है ये किसके एडवाइजर के तौर पर कार्य करता है, तो ऑप्शन थे prime minister, president of India, defence minister और होम मिनिस्टर। तो उसमें कई सारे लोग प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट की तरफ गए, जबकि सही आंसर डिफेंस मिनिस्टर रहा। Who has been appointed as the new Attorney General of India for a period of 3 years? तीन साल की अवधि के लिए भारत के महान्यायवादी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी है आर वेंकटरमनी। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने सीनियर एडवोकेट आर वेंकटरमनी इनको अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया नियुक्त किया है तीन साल के लिए। आपको बता दें इससे पहले ये जो पोजीशन है ये सीनियर एडवोकेट मुकुल रोहतगी को ऑफर की गई थी, लेकिन उन्होंने इस प्रस्ताव को डिक्लाइन कर दिया। आपको जानना चाहिए जो वेंकटरमनी है ये के के वेणुगोपाल को इस पोस्ट पर सक्सीड करेंगे, इनकी जगह लेंगे। आपको जानना चाहिए के के वेणुगोपाल ये तीस सितंबर को रिटायर हो रहे हैं। आपको ये भी जानना चाहिए कि जो आर वेंकटरमनी है ये सीनियर एडवोकेट हैं, सुप्रीम कोर्ट में उन्नीस सौ सत्तानवे में डेजिग्नेट किए गए। इससे पहले ये आपको ये भी जानना चाहिए member of the law commission के तौर पर भी ये कार्य कर चुके हैं। दो टर्म का कार्य किया उन्होंने दो हज़ार दस में और दो हज़ार तेरह में। अटॉर्नी जनरल की अगर हम बात करें तो अटॉर्नी जनरल इंडिया के इंडियन गवर्नमेंट के चीफ लीगल एडवाइज़र होते हैं, प्रिंसिपल एडवोकेट होते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के सामने। और आपको ये भी जानना चाहिए जो इनकी Appointment है ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा की जाती है। अच्छा, कोई भी अगर यदि अटॉर्नी जनरल के लिए क्वालिफिकेशन का एक क्राइटेरिया होता है तो जो अटॉर्नी जनरल है वो इतना क्वालिफाई होना चाहिए कि जज जो सुप्रीम कोर्ट के जज जितना उसकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, यानी कि वो इस इस लायक होना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट का जज वो जो है बन सके, इस तरह का एक क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। साथ ही वो हाई कोर्ट का पाँच साल तक जज रहा हो या फिर हाई कोर्ट में दस साल तक एडवोकेट रहा हो, तो ये पूरी क्वालिफिकेशन होती है अटॉर्नी जनरल के लिए। Who has been appointed the Prime Minister of Saudi Arab? Saudi Arab के प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा मोहम्मद बिन सलमान। तो क्राउन प्रिंस हैं ये मोहम्मद बिन सलमान, इनको Prime Minister of Saudi Arab appoint किया गया है किनके द्वारा? किंग सलमान बिन अब्दुल अजीज़ के द्वारा। तो जो ये किंग सलमान अब्दुल अजीज़ है इन्हीं के सन है ये मोहम्मद बिन सलमान एम बी एस। तो जो एम बी एस हैं इससे पहले ये डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर के तौर पर भी कार्य कर चुके हैं और अब डिफेंस मिनिस्टर कौन होंगे? खालिद बिन सलमान, इनके यंगर ब्रदर।
सऊदी अरब के बारे में आप जानते हैं कैपिटल रियाद है, करेंसी सऊदी रियाल है। Reserve Bank of India has approved the reappointment of P R Ravi Mohan as the chairman of which small finance bank? भारतीय रिजर्व बैंक ने किस लघु वित्त बैंक के अध्यक्ष के रूप में पी आर रवि मोहन की पुनर्नियुक्ति को मंजूरी दी है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है E S A F small finance bank. तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पी आर रवि मोहन को E S A F small finance bank के चेयरमैन के तौर पर रीअपॉइंटमेंट, रीअपॉइंट करने की मंजूरी दी है। तीन साल के लिए इनकी ये अपॉइंट, रीअपॉइंटमेंट की गई है। इक्कीस दिसंबर से कार्यकाल शुरू होगा। बाकी आप जानते हैं E S A F small finance bank के बारे में M D and C O Kadambelil Paul Thomas है, के पॉल थॉमस। हेडक्वार्टर्स थ्रिसूर केरल में है। टैगलाइन है जॉय ऑफ बैंकिंग। हाल ही में हमने एक और महत्वपूर्ण current affair E S F, E S A F bank से संबंधित पढ़ा था कि इसने रेनबो अकाउंट लॉन्च किया है ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए। World rabies day is celebrated on which day? विश्व रेबीज दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी है ट्वेंटी एट्थ ऑफ सितंबर। तो वर्ल्ड रेबीज डे ये अट्ठाईस सितंबर को मनाया जाता है। एक तरह की ट्रिब्यूट होती है लुइस पाश्चर को, क्योंकि इन्होंने वर्ल्ड की first effective rabies vaccine invent की थी। आपको जानना चाहिए इस बार वर्ल्ड रेबीज डे का थीम है rabies one health zero deaths. साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए अट्ठाईस सितंबर को ही international day for universal access to information भी सेलिब्रेट किया जाता है। साल दो हज़ार बाईस में इसका थीम रहा artificial intelligence, e governance and access to information. Insolvency regulator Insolvency and Bankruptcy Board of India I B B I has imposed a regulatory fee of what percent on corporate insolvency resolution plans? Insolvency regulator Insolvency and Bankruptcy Board of India ने कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्लान्स पर कितने प्रतिशत का रेगुलेटरी शुल्क लगाया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा 0.25%। तो आपको जानना चाहिए Insolvency and Bankruptcy Board of India यानी कि आईबीबीआई, इसने कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्लान पर 0.25% का रेगुलेटरी फी इम्पोज की है, लगाई है और एक अक्टूबर से ये अस्तित्व में आ जाएगा। साथ ही वन परसेंट की रेगुलेटरी फी लगाई है जो थर्ड पार्टी सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं और जो प्रोफेशनल होते हैं जिनको इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स द्वारा अपॉइंट किया जाता है। Who launched the RuPay credit card और Unified Payments Interface Network? Unified Payments Interface Network पर रुपे क्रेडिट कार्ड किसने लॉन्च किया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा शक्तिकांत दास।
तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर शक्तिकांत दास, इन्होंने यूपीआई नेटवर्क यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस नेटवर्क पर रुपे क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। तो अब तक केवल डेबिट कार्ड्स ही अलाउड हैं जो उनको यूपीआई के साथ आप लिंक कर सकते हैं। तो अब क्या है, अब क्रेडिट कार्ड्स को भी लिंक किया जा सकता है। तो अभी कस्टमर्स के पास और एडिशनल ऑप्शंस आ गए हैं। आपको जानना चाहिए जो रुपे क्रेडिट कार्ड है उसको वर्चुअल पेमेंट एड्रेस वीपीए यानी कि यूपीआई आईडी से लिंक किया जा सकता है और इससे जो है अब पेमेंट ट्रांजैक्शंस की जा सकती हैं। तो अभी शुरुआती दौर में Punjab National Bank, Union Bank of India और इंडियन बैंक, इसके जो कस्टमर्स हैं वे अपने रुपे क्रेडिट कार्ड को यूपीआई के साथ लिंक करने के लिए जो है एलिजिबल रहेंगे भीम ऐप पर। आपको जानना चाहिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, इन्होंने यूपीआई का लाइट वर्जन भी लॉन्च किया है जिसमें दो हज़ार रुपये तक का आप वॉलेट को टॉप अप कर सकते हैं दो सौ रुपये की पेमेंट के लिए। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर ने Bharat bill pay cross border bill payments इसको भी लॉन्च किया है ताकि जो ऐसे लोग हैं जो एनआरआईज हैं जो बाहर तो रह रहे हैं लेकिन भारत में भी जो उनका घर है उसकी भी मेंटेनेंस बनाए रखे हैं, तो उन्हें वाटर बिल देना है या फिर टेलीफोन रिलेटेड बिल देने हैं, बिजली का बिल देना है, तो उनके लिए Bharat bill pay cross border bill payments की सुविधा लॉन्च की गई है। तो फेडरल बैंक यूएई का लुलु एक्सचेंज इनके साथ मिलकर Bharat bill pay cross border bill payments की सुविधा प्रोवाइड कराएगा। As per the RBI directions, INVIT and REIT having net worth of at least how much crore rupees are are eligible to issue commercial papers. RBI के निर्देशों के अनुसार INVIT और REIT जिनकी कुल संपत्ति कम से कम कितने करोड़ रुपए है वे वाणिज्यिक पत्र जारी करने के योग्य हैं। ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा हंड्रेड करोड़ रुपीस। तो कैपिटल मार्केट्स रेगुलेटर सेबी, इसने रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट यानी कि REIT और इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट यानी कि INVIT इनको अलाउ कर दिया है कि आप कमर्शियल पेपर्स इशू कर सकते हैं। तो ये आरबीआई ने क्यों अलाउ किया है, क्योंकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने डायरेक्शंस दी थी कि जो INVIT है और REIT है जिनकी नेटवर्थ कम से कम सौ करोड़ रुपए की है वो कमर्शियल पेपर इशू करने के लिए एलिजिबल है। आप सभी जानते हैं कमर्शियल पेपर यानी कि सीपी ये शॉर्ट टर्म डेट इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिनको कॉर्पोरेट्स या कंपनीज द्वारा इशू किया जाता है शॉर्ट पीरियड के लिए, एक साल तक के लिए। Which anniversary of Shunya campaign was celebrated by the NITI Aayog on fifteenth of September? 15 सितंबर को नीति आयोग द्वारा शून्य अभियान की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए है फर्स्ट।
तो देखिए, नीति आयोग ने शून्य कैंपेन की 1 ईयर एनिवर्सरी मनाई है 15 सितंबर 2022 को। आपको जानना चाहिए शून्य क्या है, ये इंडिया का zero pollution e mobility campaign है। तो नीति आयोग ने आरएमआई और आरएमआई इंडिया के सपोर्ट से 15 सितंबर 2021 को ये शून्य कैंपेन लॉन्च किया था। शून्य कैंपेन क्या है? It is an initiative to promote zero pollution delivery vehicles by working with consumers and industry. तो जो डिलीवरी व्हीकल्स होते हैं उनमें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स यूज़ किए जाए डिलीवरी के लिए, उससे संबंधित ये कैंपेन है, शून्य कैंपेन। याद रखिएगा, नीति आयोग का कैंपेन है ये। साथ ही इसी मौके पर national programme on advanced chemistry cell energy storage part 3 इस रिपोर्ट को भी लॉन्च किया गया है नीति आयोग और आरएमआई इंडिया के द्वारा। तो ये रिपोर्ट वही हाईलाइट करती है कि जो advance chemistry cell energy storage के लिए भारत की 2.5 बिलियन यूएस डॉलर की प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है, उसी के बारे में ये रिपोर्ट बता दी है। Which of the following has developed a microprocessor controlled smart limbs? निम्नलिखित में से किसने एक माइक्रोप्रोसेसर नियंत्रित स्मार्ट अंग घुटना विकसित किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए है इसरो। तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने एक इंटेलिजेंट आर्टिफिशियल लिम्ब इसको डेवलप किया है। तो देखिए, जो मार्केट में इस तरह के लिम्स आते हैं, आ, मा, आ, मतलब जिनका घुटने से ऊपर का हिस्सा नहीं होता है ना, तो उनके लिए आते हैं, आर्टिफिशियल चीज़ें आती हैं, वो लगा के चल सकते हैं। तो उससे 10 टाइम्स ये चीपर रहेगा। और ये माइक्रो प्रोसेसर कंट्रोल्ड नीज हैं, माइक्रो प्रोसेसर से इसको कंट्रोल किया जा सकता है और काफ़ी रिलैक्स इससे फील होगा जो भी इसको यूज़ करेंगे। आपको जानना चाहिए ये जो माइक्रो प्रोसेसर कंट्रोल्ड नीज हैं एम पी केस, इनको डेवलप किया है इसरो के विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर ने। इसके लिए इसने national institute of national institute for locomotor disabilities, Pandit Deendayal Upadhyay national institute for persons with physical disabilities and artificial limb manufacturing corporation of India के साथ एमओयू साइन किया था। अच्छा, इसरो से संबंधित दो महत्वपूर्ण Current Affairs और देखेंगे, हमने पहले भी डिस्कस किए हैं, फिर से रिवाइज करा देता हूं कि विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर इसने हाल ही में इसरो प्रोपल्सन कॉम्प्लेक्स महेंद्रगिरी में 30 किलो न्यूटन हाइब्रिड मोटर को टेस्ट किया है। और हाल ही में हमने ये भी देखा था कि इसरो ने सक्सेसफुली क्रू स्पेस सिस्टम का लो एल्टीट्यूड एस्केप मोटर इसको भी टेस्ट फायर किया है गगनयान प्रोजेक्ट के लिए हरिकोटा से। Which spacecraft was crashed by the NASA on Dimorphos asteroid intentionally? NASA द्वारा डिमॉर्फोस क्षुद्र ग्रह पर क्षुद्र ग्रह पर कौन सा अंतरिक्ष यान इच्छानुरूप टकराया गया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा डार्ट।
जानेगा तो देखिए अर्थ से एक स्पेसक्राफ्ट एक एस्टेरॉइड से क्रैश कराया गया है। तो क्यों क्रैश कराया गया है, इसमें ये ये देखा गया है कि मान लीजिए अर्थ पर कोई एस्टेरॉइड, मान लीजिए अर्थ की ओर कोई एस्टेरॉइड आता है जो अर्थ के लिए डेंजरस हो सकता है, तो किस तरह से उसको डिफ्लेक्ट किया जा सके, किस तरह से उसके जो मोशन है उसको चेंज किया जा सकता है, तो इसी के लिए ये एक्सपेरिमेंट किया जा सक किया गया है। तो 26 सितंबर 2022 को नासा ने इंटेंशनली डार्ट स्पेसक्राफ्ट को अर्थ से 11 मिलियन किलोमीटर दूर एक एस्टेरॉइड से टकराया है। जानेंगे कौन सा एस्टेरॉइड रहा, तो इस एस्टेरॉइड का नाम है डिमोर्फोस। तो इससे टकराया ये डार्ट स्पेसक्राफ्ट। आपको जानना चाहिए डार्ट के बारे में, डबल एस्टेरॉइड रीडायरेक्शन टेस्ट, ये नासा का स्पेस मिशन है जिसका मकसद यही है कि अर्थ को जो प्लेनेटरी ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनसे बचाना। इन फ्यूचर कभी इस तरह की इस तरह का सिनेरियो बन जाए कि कोई एस्टेरॉइड धरती की ओर इस तरह से कुछ डेंजरस हो, तो उसको किस तरह से उसके मोशन को डिफ्लेक्ट किया जा सके। आपको बता दें जो ये डार्ट मिशन है इसको 24 नवंबर 2021 को लॉन्च किया गया था कैलिफोर्निया से। ये एक जॉइंट प्रोजेक्ट है नासा और Johns Hopkins Applied Physics Laboratory के बीच में। जो ये डार्ट है ये डिमोर्फोस से क्रैश होने के लिए आपको पता है 6.1 किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से गया, तब ये क्रैश कर गया इससे। बाकी यहाँ पर आप पूरे इस सिनेरियो का जो पूरा ये आपको मैंने एक्सप्लेनेशन दिया है उसका ब्रीफ आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ये मैं आपके साथ टेलीग्राम पर भी शेयर कर दूंगा। Current Affairs Funda नाम से टेलीग्राम चैनल है हमारा। Ministry of Defence signed a deal of what amount for dual role surface to surface BrahMos missile with BrahMos Aerospace. रक्षा मंत्रालय ने ब्रह्मोस एरोस्पेस के साथ सतह से सतह पर मार करने वाली ब्रह्मोस मिसाइलों की दोहरी भूमिका के लिए कितनी राशि के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा 1700 करोड़ रुपीस। तो देखिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड के साथ for the acquisition of additional dual role capable surface to surface BrahMos missile. तो जो dual role capable surface to surface BrahMos missile है उनको खरीदने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एमओयू साइन किया है 1700 करोड़ रुपए का। आपको जानना चाहिए जो ये ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड है ये एक जॉइंट वेंचर है इंडिया और रशिया के बीच में। साथ ही डिफेंस से संबंधित एक और Current Affairs हम इसी के साथ पढ़ेंगे कि Defence Research and Development Organisation यानी कि डीआरडीओ ने दो सक्सेसफुल टेस्ट फ्लाइट किए हैं, किसके? Very short range air defence system missile के। तो हाल ही में इसके दो टेस्ट किए गए सफलतापूर्वक। कहाँ से किए गए? Integrated test range Chandipur Orissa में। आपको जानना चाहिए जो ये very short range air defence system missiles हैं ये man portable air defence system है जिसको डिज़ाइन और डेवलप किया गया है डीआरडीओ की जो लैब है रिसर्च सेंटर इमारत हैदराबाद के द्वारा।
Which agency has signed an MOU with Andhra Pradesh MedTech Zone Limited on cooperation in the healthcare sector? किस एजेंसी ने स्वास्थ्य क्षेत्र में सहयोग पर आंध्र प्रदेश मेडटेक जोन लिमिटेड के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन। तो देखिए union minister for MSME Narayan Rane, इनकी उपस्थिति में एक एमओयू साइन किया गया है national small industries corporation limited NSIC, जो कि एक पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के तहत। इसने एक एमओयू साइन किया है आंध्र प्रदेश मेडटेक जोन लिमिटेड के साथ, किस लिए? हेल्थ केयर सेक्टर में कोऑपरेशन करने के लिए। आपको जानना चाहिए इस ये जो एमओयू साइन किया गया ये एनएसआईसी के सीएमडी गौरंग दीक्षित और एएमटीसी के जो एमडी एंड सीईओ जितेंद्र शर्मा, इनके बीच किया गया। Which bank will provide 14 million US dollar support for food security in Asia Pacific? कौन सा बैंक एशिया प्रशांत में खाद्य सुरक्षा के लिए 14 मिलियन यूएस डॉलर की सहायता प्रदान करेगा? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है, एशियन डेवलपमेंट बैंक। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक प्लान कर रहा है कि 14 बिलियन यूएस डॉलर कम से कम ये 2022 से 2025 तक इन्वेस्ट कर सके एशिया पैसिफिक में जो फूड क्राइसिस हुआ है उसके लिए। एडीबी के बारे में आपको जानना चाहिए, हेडक्वार्टर्स मदलुयांग मनीला फिलीपींस में है। स्थापना 1966 को हुई थी, 19 दिसंबर के दिन। प्रेसिडेंट मसत्सुगु असाकावा है। Which edition of the governing body of the International Treaty on Plant Genetic Resources for Food and Agriculture inaugurated in New Delhi? खाद्य और कृषि के लिए पादप अनुवांशिक उपायों पर अंतर्राष्ट्रीय संधि के प्रबंध समूह के किस संस्करण का नई दिल्ली में उद्घाटन किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है, नाइन्थ। तो आपको जानना चाहिए union minister of agriculture and farmers welfare Narendra Singh Tomar, इन्होंने जो international treaty on plant genetic resources for food and agriculture है इसके गवर्निंग बॉडी के नाइन्थ सेशन को न्यू दिल्ली में इनॉग्रेट किया है। तो आपको जानना चाहिए जो ये हमने पढ़ा है international treaty on plant genetic resources for food and agriculture, ये एक लीगली बाइंडिंग कॉम्प्रिहेंसिव एग्रीमेंट है जिसको जिसको रोम में साल 2001 में साइन किया गया था और कब अस्तित्व में आई है? 29 जून 2004 को। एक सौ उनचास कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज हैं इसमें, including India. India funded Hanimaadhoo international airport development project launched in which country? Bharat द्वारा वित्त पोषित हनीमाधु अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा विकास परियोजना किस देश में शुरू की गई? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है, मालदीव्स।
तो देखिए मालदीव का Hanimaadhoo international airport development project इसको लॉन्च कर दिया गया है और इसके लिए कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया government of Maldives and JMC projects India के बीच में। तो ये जो प्रोजेक्ट है ये भारत द्वारा जो टोटल 800 मिलियन यूएस डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट दी गई है मालदीव्स को, उसी के तहत बनाया जा रहा है। इस पूरे इस पूरे जो कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू है ये 136 मिलियन यूएस डॉलर है, यानी कि 800 मिलियन यूएस डॉलर तो हमने लाइन ऑफ क्रेडिट दी दी हुई है, तो उसी में से 136 मिलियन यूएस डॉलर इस प्रोजेक्ट के लिए यूज किए जाएंगे। Jaldoot app has been developed by, Jaldoot app किसके द्वारा विकसित किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है ministry of rural development and Panchayati Raj. तो union minister of state for rural development and steel Faggan Singh Kulaste, इन्होंने जलदूत ऐप और जलदूत ऐप ई ब्राउजर इसको न्यू दिल्ली में लॉन्च किया है। आपको जानना चाहिए जलदूत ऐप जॉइंटली डेवलप की गई है ministry of rural development and Panchayati Raj के द्वारा। तो क्या है ये ऐप? तो देखिए इस तरह का एक प्लान बनाया जा रहा है कि भारत भर में जितने भी गांव हैं उनमें कम से कम दो से तीन जो कुएं होते हैं, जो वेल्स होते हैं, उनको सिलेक्ट किया जाए और उनमें वाटर लेवल चेक किया जाए। एक साल में दो बार चेक किया जाएगा, एक तो प्री मानसून के टाइम पर फर्स्ट मई से थर्टी फर्स्ट मई के बीच में, और एक पोस्ट मानसून के टाइम पर फर्स्ट अक्टूबर से थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के बीच में। और इसके लिए जलदूत जो कि ऑफिसर होंगे जिनको ये ड्यूटी दी गई है कि वो वाटर लेवल चेक करेंगे, उसका पूरा ब्यौरा रखेंगे अपने पास, तो जलदूत उन्हें कहा गया है। Lata Mangeshkar Chowk has been inaugurated in which city? किस शहर में लता मंगेशकर चौक का उद्घाटन किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा अयोध्या। आपको जानना चाहिए legendary singer late Lata Mangeshkar, तो इनकी नाइन्टी थर्ड बर्थ एनिवर्सरी जो कि 28 सितंबर को मनाई गई। इस मौके पर अयोध्या में जो नया घाट क्रॉसिंग है इसको रीनेम कर दिया गया है और अब इसका नाम हो गया है लता मंगेशकर चौक। आपको पता ही है कि लता मंगेशकर जी का निधन हो गया था इसी साल 6 फरवरी को बयानवे वर्ष की उम्र में। तो नोएडा बेस्ड आर्किटेक्ट हैं रंजन मोहंती, इनके द्वारा ये लता मंगेशकर चौक डिज़ाइन किया गया है। तो इस मौके पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट और अयोध्या डेवलपमेंट अथॉरिटी को इस इनोवेटिव एफर्ट के लिए कॉन्ग्रेचुलेशंस भी दी हैं। आपको जानना चाहिए forty feet long and twelve metre high veena sculpture, तो वीणा एक बनी हुई है, फोर्टी फीट लॉन्ग है, ट्वेल्व मीटर हाई है। क्वेश्चन जो हमारा है उसमें मैंने इमेज भी लगाई है, वहाँ पर देख सकते हैं। इसको भी इंस्टॉल किया गया है इस क्रॉसिंग पर, यहाँ पर जो इंटरसेक्शन है यहाँ पर चौराहे पर इसको इंस्टॉल किया गया है। आपको बता दें जो ये वीणा है ये किसके द्वारा बनाई गई है? पद्मश्री अवार्डी राम सुतार के द्वारा।
The Vice President Jagdeep Dhankhar flagged off Jaipur Foot Team to which country to provide artificial limbs to amputees? उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने जयपुर फुट टीम को किस देश में विकलांगों को कृत्रिम अंग प्रदान करने के लिए हरी झंडी दिखाई है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है सीरिया। लिम्स का मतलब होता है हाथ पैर। तो देखिए वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़, इन्होंने भगवान महावीर विकलांग सहायता समिति के आठ पर्सन्स को हरी झंडी दिखाई, इनको रवाना किया है सीरिया के लिए। तो सीरिया में ये लोग एक आर्टिफिशियल लिम्ब यानी कि जयपुर फुट जिसको बोलते हैं, इस तरह का एक फिटमेंट कैंप लगाने वाले हैं। तो ये जो पूरी टीम है ये सीरिया की कैपिटल डमास्कस गई हुई है और 600 आर्टिफिशियल लिम्स ये एम्प्यूटीज, एम्प्यूटीज मतलब जिनका अंग कटा होता है उनको बोलते हैं एम्प्यूटीज, तो उनको प्रोवाइड कराएंगे। जैसे होता है ना आर्टिफिशियल घुटने होते हैं, आर्टिफिशियल ये एल्बो होती है, इस तरह से। According to the India Tourism Statistics 2022, which country was the top destination for Indians in 2021? Bharat पर्यटन सांख्यिकी 2022 के अनुसार 2021 में कौन सा देश भारतीयों के लिए शीर्ष स्थान था? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है यूएई। तो देखिए इंडिया टूरिज्म स्टैटिस्टिक्स 2022 इसको नई दिल्ली, न्यू, न्यू दिल्ली में वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ द्वारा रिलीज किया गया है। इसके अनुसार जो भारत में एनआरआईज का आगमन हुआ 2021 में, उसमें बढ़ोतरी देखने की मिली है। यदि हम 2020 से कंपेयर करें तो कितनी बढ़ोतरी देखने की मिली है? बावन दशमलव छः प्रतिशत की। साथ ही इसमें ये बताया गया है कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण जो रिस्ट्रिक्शंस लगी उसके तहत जो फॉरेन टूरिस्ट का जो अराइवल है, आगमन है हमारे देश में, वो 2021 में डीप आया है उसमें, यानी कि गिरावट देखने को मिली है चवालीस दशमलव पाँच प्रतिशत से। किससे कंपेयर कर रहे हैं हम? 2020 के आंकड़ों से। जहां 2020 में 2.74 मिलियन फॉरेन टूरिस्ट भारत आए थे, वहीं 2021 में 1.52 मिलियन टूरिस्ट ही भारत आए। इसमें भी बताया गया है कि 2021 में टॉप 15 कंट्रीज जहां से भारत में फॉरेन टूरिस्ट आए हैं उनमें यूएस, यूके, बांग्लादेश, कनाडा, नेपाल, अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया ये टॉप कंट्रीज हैं। इसमें भी बताया गया है कि इंडियंस की अगर हम बात करें 2021 में इंडियंस के लिए टॉप डेस्टिनेशन कौन सा देश रहा, तो वो रहा यूएई, उसके बाद यूएस, फिर कतर, फिर ओमान और फिर यूनाइटेड किंगडम। साथ ही इसमें भी बताया गया है कि number of Indian nationals departing the country, यानी कि हमारे देश के ही जो लोग हैं जो हमारे देश से बाहर गए 2021 में, उसमें भी बढ़ोतरी देखने को मिली है यदि हम 2020 से कंपेयर करें। 2021 में 8.55 मिलियन इंडियन नेशनल्स भारत से बाहर गए, जबकि 2020 में 7.29 मिलियन ही गए थे।
एक और महत्वपूर्ण इसमें फैक्ट आपको जानना चाहिए कि सबसे ज़्यादा किस स्टेट में आए हैं, जो फॉरेन टूरिस्ट आए हैं वो सबसे ज़्यादा किस स्टेट में गए हैं, ये भी आपको जानना चाहिए 2021 में। तो ये गए हैं पंजाब में, 3,08,135 फॉरेन टूरिस्ट पंजाब में गए 2021 में। उसके बाद महाराष्ट्र, फिर दिल्ली, फिर कर्नाटक, फिर Kerala, Tamil Nadu, UP, MP, West Bengal and Rajasthan. World Maritime Day is celebrated every year on the last dash of September. विश्व समुद्री दिवस हर साल सितंबर के आखिरी थर्सडे को मनाया जाता है। सही आंसर ऑप्शन सी है। तो आपको जानना चाहिए वर्ल्ड मैरीटाइम डे ये हर साल जो सितंबर का लास्ट थर्सडे होता है, जो कि 2022 में 29 सितंबर को रहा, तो इस दिन मनाया जाता है। थीम क्या रहा 2022 में? New technologies for greener shipping. साथ ही आपको जानना चाहिए वर्ल्ड मैरीटाइम डे सबसे पहले 17 मार्च 1978 को ऑब्जर्व किया गया था, क्योंकि जो फर्स्ट आईएमओ कन्वेंशन है ये 1958 में इसी दिन साइन किया गया। आईएमओ मतलब इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर्स लंदन यूके में है। International translation day is celebrated on which day? अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है सितंबर 30। तो अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस 30 सितंबर को मनाया जाता है। बाकी इसके बारे में आपको जानना चाहिए 30 सितंबर ही क्यों, क्योंकि इस दिन सेंट जेरोम जो कि बाइबल ट्रांसलेटर रहे, इनकी पुण्यतिथि होती है। आपको जानना चाहिए इन्होंने ग्रीक मैन्यू, मैन्यू, मैन्यूस्क्रिप्ट से बाइबल को लैटिन में जो है ट्रांसलेट किया है, और भी जो हिब्रू के जो पुस्तकें हैं उनको भी ग्रीक में इन्होंने कन्वर्ट किया है। 2022 में थीम क्या है इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे का? आंसर होगा a world without barrier. The National Small Industries Corporation Limited NSIC signed an MOU with which small finance bank in September 2022 under its bank tie-up scheme. राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड ने सितंबर 2022 में अपनी बैंक टाई अप योजना के तहत किस लघु वित्त बैंक के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक। तो देखिए National Small Industries Corporation Limited यानी कि एनएसआईसी जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के तहत आता है, इसने एक MOU memorandum of understanding sign किया है उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ न्यू दिल्ली में under its bank tie up scheme. तो इस एमओयू के तहत जो एमएसएमईज को जो क्रेडिट की रिक्वायरमेंट है उसको पूरा किया जाएगा उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक और एनएसआईसी के गठजोड़ के साथ। उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात करें तो MD and CEO Govind Singh है, हेडक्वार्टर्स वाराणसी उत्तर प्रदेश में है। टैगलाइन है आपकी उम्मीद का खाता।
Who topped Hurun India 40 and under self made rich list 2022? Hurun India 40 and under self made rich list 2022 में कौन शीर्ष पर है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा निखिल काम, कामत। निखिल कामत नाम आपने सुना होगा, ज़ेरोधा के को फाउंडर हैं। इन्होंने IIFL wealth Hurun India 40 and under self made rich list 2022 को टॉप किया है। इनकी जो नेटवर्थ है ये 17,500 करोड़ रुपए की है। ओला के फाउंडर भविष्य अग्रवाल ये दूसरी पोजीशन पर हैं 11,700 करोड़ रुपए की नेटवर्थ के साथ। तीसरे नंबर पर मीडिया डॉट नेट के जो दिव्यांक तुरकिया हैं ये है तीसरे नंबर पर 11,200 करोड़ के साथ। कैवल्य वोरा, इनके बारे में हमने पहले भी देखा है, जेप्टो के को फाउंडर हैं, 19 साल के हैं। ये इस लिस्ट में यंगेस्ट सेल्फ मेड एंटरप्रेन्योर हैं, जबकि इंडियन अमेरिकन नेहा नरखेडे जो कि कॉन्फ्लुएंट की को फाउंडर हैं, जो कि एक स्ट्रीमिंग डेटा टेक्नोलॉजी कंपनी है, ये youngest self made women entrepreneur हैं इस लिस्ट में। इनकी जो फॉर्चून है ये सैंतालीस सौ करोड़ रुपए की है और लिस्ट में दसवें नंबर पर है। तो ये जो है इसमें जो सेल्फ मेड इंडियन एंटरप्रेन्योर्स हैं जिनकी एज फोर्टी और इससे अंडर की है और जिनकी फॉर्चून वन थाउजेंड करोड़ से ज़्यादा की है, उनको इस लिस्ट में शामिल किया गया। इस बार पंद्रह नए इसमें एंट्रीज की गई हैं, फिफ्टीन न्यू एंट्रेंट्स इसमें शामिल हुए। आपको जाना चाहिए फिजिक्स वाला के जो को फाउंडर्स हैं अलख पांडे और प्रतीक माहेश्वरी, इन्होंने भी इस लिस्ट में डेब्यू किया है। दोनों ही ग्यारहवें नंबर पर है और इनकी जो पर्सनल वर्थ है ये चार हज़ार करोड़ रुपीज़ ईच है। बेंगलुरु की अगर बात करें तो सबसे मोस्ट पॉपुलर प्लेस है इन सभी यंग वेल्थ क्रिएटर्स के लिए, जहां पर अपना इन्होंने अपना बेस बनाया हुआ है इस सर्वे के अनुसार। तो चौदह ऐसे लोग हैं इस लिस्ट में जिनका बेस बेंगलुरु है, उसके बाद फिर न्यू दिल्ली, फिर मुंबई, यहाँ पर एट एट लोगों का बेस है। Which of the following has partnered with the State Bank of India to help grow the bank's co-lending portfolio? निम्नलिखित में से किसने बैंक के सह उधार पोर्टफोलियो को विकसित करने में मदद के लिए भारतीय स्टेट बैंक के साथ भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए है यूबी। यूबी जिसे पहले आप क्रेड एवेन्यू के नाम से जानते थे, इसने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ पार्टनरशिप की है ताकि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो को लेंडिंग पोर्टफोलियो है वो ग्रो कर सके। तो देखिए जो यूबी को डॉट लैंड इस तरह का एक प्लेटफॉर्म है, इसके साथ एसबीआई इंटीग्रेट करेगा अपने आप को, और ताकि जो प्रायोरिटी सेक्टर में जो लोन डिसबर्समेंट होता है उसके लिए एसबीआई अपने पार्टनर्स ढूंढ सके अलग अलग सेक्टर में, जैसे कि एन बी एफ सीज को ढूंढ सके और जो हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज हैं उनके साथ टाई अप कर सके, तो वो इस प्लेटफॉर्म के जरिए हो सकता है एसबीआई के लिए, जो यूबी को डॉट लैंड है इसके जरिए।
Samsung and which bank have partnered to launch a co-branded credit card powered by Visa? Samsung और किस बैंक ने वीज़ा द्वारा संचालित सह ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए साझेदारी की है? सही आंसर ऑप्शन बी है, एक्सिस बैंक। तो आपको जानना चाहिए सैमसंग इसने एक्सिस बैंक के साथ पार्टनरशिप करके एक को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है which is powered by Visa. तो इसके तहत जो भी कंज्यूमर्स हैं जो इस Samsung Axis bank credit card को यूज़ करेंगे और सैमसंग प्रोडक्ट्स को बाय करेंगे पूरे साल भर, उनको 10% का कैशबैक प्रोवाइड कराया जाएगा। बाकी एक्सिस बैंक के बारे में हम काफ़ी सारी न्यूज़ देख चुके हैं हाल ही में, जो बेसिक चीज़ें हैं वो भी हम देख चुके हैं। Name the Swedish defense company that announced plans to manufacture its Carl Gustaf M4 weapon system in India. उस स्वीडिश रक्षा कंपनी का नाम बताइए जिसने भारत में अपने कार्ल गुस्ताफ एम फोर हथियार प्रणाली के निर्माण की योजना की घोषणा की है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा साब। तो देखिए स्वीडिश स्वीडन की डिफेंस फर्म है साब, इसने अपना प्लान अनाउंस किया है कि ये भारत में मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी सेटअप करेगा और क्या वहाँ पर मैन्युफैक्चर करेगा Carl Gustaf M four shoulder fired weapon system. और ये किसके तहत की जाएगी? मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के तहत, ताकि भारत में जो इंडिजिनस डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग है उसको एक मजबूती मिल सके। आपको जानना चाहिए ये एक नई कंपनी यहाँ पर ओपन करेगा साब एफ एफ बी इंडिया। तो ये लेटेस्ट रॉकेट लॉन्चर्स भी यहाँ पर भारत में बनाने वाला है इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के लिए। आपको जानना चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने कई सारे कदम उठाए हैं ताकि भारत में इंडिजीनियसली जो है डिफेंस इक्विपमेंट्स बन सके, मैन्युफैक्चरिंग बढ़ सके। इसके लिए इसने एफडीआई को भी इंक्रीज़ किया है 49% से 74% और 310 वेपन्स एंड सिस्टम्स के इंपोर्ट पर भी बैन लगाया है। इनको इंपोर्ट नहीं कर रहा है, ये यहीं पर बनेंगे। Which countries Eliud Kipchoge won Berlin marathon? किस देश के एलियुड किपचोगे ने बर्लिन मैराथन जीती है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा केन्या। तो देखिए टू टाइम ओलंपिक चैंपियन है एलियुड किपचोगे, इन्होंने अपना ही रिकॉर्ड और सुधारा है और फिर से मैराथन जीत कर इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड जीत लिया है। तो इन्होंने बर्लिन मैराथन को जीता है। अगर इनकी टाइम टाइमिंग की बात करें तो two hours one minute nine seconds इन्होंने लिया है, जबकि पहले जो इन्होंने 2018 में रिकॉर्ड बनाया था वो two hours one minute thirty nine seconds का था। तो यानी कि अब थर्टी सेकेंड्स और इन्होंने सेव किए हैं। Who has been appointed the Director General of the Employees State Insurance Corporation ESIC? कर्मचारी राज्य बीमा निगम का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा राजेंद्र कुमार। तो सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं राजेंद्र कुमार, इनको एम्प्लॉइज स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन यानी कि ESIC का डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है। फिलहाल ये ministry of electronics and information technology में एडिशनल सेक्रेटरी के तौर पर कार्यरत हैं।
Who has been named as the only Indian on the Time magazine's list of 100 emerging leaders shaping the future of the world? दुनिया के भविष्य को आकार देने वाले 100 उभरते नेताओं की टाइम पत्रिका की सूची में एकमात्र भारतीय के रूप में किसे नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, आकाश अंबानी। तो आकाश अंबानी आप सभी जानते हैं मुकेश अंबानी के सन हैं। तो ये इकलौते ऐसे इंडियन हैं जिन्हें टाइम मैगजीन की जो list of 100 emerging leaders shaping the future of the world इस तरह की जो लिस्ट है इसमें शामिल किया गया है। आपको बता दें जून के महीने में इन्हें जियो के चेयरमैन के तौर पर भी प्रमोट किया गया था। जियो आप सभी जानते हैं इंडिया की लार्जेस्ट टेलीकॉम कंपनी है विद ओवर 426 मिलियन सब्सक्राइबर्स। अच्छा, हर साल टाइम मैगजीन इस तरह की लिस्ट निकालती है, टाइम 100 नेक्स्ट। तो इसमें क्या होता है, इस तरह के 100 राइजिंग स्टार्स की लिस्ट दी जाती है, जो मतलब जो बढ़ रहे हैं अभी बिजनेस में आगे बढ़ रहे हैं, 100 राइजिंग स्टार्स। तो आकाश अंबानी भी राइजिंग स्टार हैं क्योंकि इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी गई है इनके पिताजी द्वारा इन्हें, तो, तो इसलिए इनको इस लिस्ट में शामिल किया गया है। The cabinet chaired by PM Narendra Modi approved what percent DA hike for central government employees and pensioners. PM Narendra Modi की अध्यक्षता में कैबिनेट ने केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए कितने प्रतिशत डीए वृद्धि को मंजूरी दी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा 4। तो देखिए कैबिनेट जिसको अध्यक्षता की प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, इन्होंने केंद्रीय सरकार, केंद्र सरकार के जो एम्प्लॉयज़ हैं, जो पेंशनर्स हैं, उनके लिए dearness allowance and dearness relief 4% का जो है अप्रूव कर दिया है। ये आपको बता दें 1 जुलाई 2022 से लंबित था। अच्छा, एक बीबीसी का कार्टून बना हुआ था, उसमें लिखा हुआ था कि महंगाई सबके लिए होती है, लेकिन जो महंगाई भत्ता होता है वो सरकारी कर्मचारियों के लिए होता है। तो इस तरह का एक कार्टून बनाया हुआ था। With which company did India's fertilizer companies Coromandel International, Chambal Fertilizers and Indian Potash Limited signed an MOU recently? Bharat की उर्वरक कंपनियों कोरोमंडल इंटरनेशनल, चंबल फर्टिलाइजर्स और इंडियन पोटाश लिमिटेड ने हाल ही में किस कंपनी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा कैनपोटेक्स। तो देखिए इंडिया की फर्टिलाइजर कंपनीज हैं Coromandel International, Chambal Fertilizers and Indian Potash Limited ने हाल ही में कनाडा की कैनपोटेक्स के साथ एमओयू साइन किया है। आपको जानना चाहिए जो कैनपोटेक्स है कनाडा में है, ये amongst the largest supplier of potash है। पोटाश की लार्जेस्ट सप्लायर जो कंपनीज हैं उनमें से एक ये भी है। तो 130 लाख मैट्रिक टन का जो है ये प्रोडक्ट एनुअली एक्सपोर्ट करती है। तो इसके तहत जो ये कैनपोटेक्स कनाडा है ये 15 लाख मैट्रिक टन जो पोटाश है ये एनुअली 3 साल के लिए इंडियन फर्टिलाइजर कंपनीज को सप्लाई करेगी। Union minister of chemicals and fertilizers कौन है? डॉक्टर मानसुख मांडविया।
Forty second session of International Civil Aviation Organization Assembly held in which city? An MOU was, was signed between International Solar Alliance and ICAO here. अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन असेंबली का बयालीसवां सत्र किस शहर में आयोजित किया गया? यहाँ हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन और ICAO के बीच एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, मॉन्ट्रियल। तो देखिए हाल ही में फोर्टी सेकेंड, ये फोर्टी टू फिर टी एच लगाना, फोर्टी सेकेंड है ये N D, forty second session हुआ है हाल ही में international civil aviation organisation ICAO का मॉन्ट्रियल कनाडा में। यहाँ पर एक एमओयू साइन किया गया इंटरनेशनल सोलर अलायंस और ICAO के बीच में, यानी कि इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के बीच में। इस मौके पर जो हमारे मिनिस्टर ऑफ सिविल एविएशन हैं ज्योतिरादित्य एम सिंधिया, ये भी शामिल रहे हैं। आप सभी जानते हैं इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में कि इसमें 121 सेक्रेटरी कंट्रीज हैं, 32 पार्टनर ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें कि कई सारी यूएन ऑर्गेनाइजेशंस भी शामिल हैं। तो इसका मकसद वही है कि जो हमारा डिपेंडेंस है फॉसिल फ्यूल्स पर वो कम हो सके और जो सेलर सोलर एनर्जी है उसको हम उपयोग में ला सकें, पूरी तरह से जो उसकी क्षमता है उसको उपयोग कर सके। बाकी आप जानते हैं भारत के टारगेट के बारे में कई बार डिस्कस होता है, जब भी इन्वायरमेंट या फिर इस तरह के कोई टारगेट का कोई जिक्र होता है तो ये टारगेट जरूर डिस्कशन में होते हैं, आपको जानने भी चाहिए। कई बार बताए भी गए हैं कि भारत का टारगेट 2070 तक नेट जीरो कार्बन अचीव करना और भारत जो है दो हज़ार ये वन सेवेंटी फाइव गीगावाट की रिन्यूएबल एनर्जी भी जो है टारगेट इसने रखा हुआ है, जिसमें कि 100 गीगावाट की सोलर एनर्जी टारगेट प्राप्त करना चाहते हैं। और वहीं जो आपका ये एमिशन है, कार्बन एमिशन है, इसकी इंटेंसिटी भी हम 2030 तक थर्टी टू थर्टी फाइव परसेंट तक रिडक्ट रिडक्ट मतलब रिड्यूस करना चाहते हैं। UNESCO Mondiacult 2022 world conference held in which country? UNESCO Mondiacult 2022 विश्व सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया? सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा, मैक्सिको। तो देखिए इंडियन डेलीगेशन जिसको नेतृत्व किया minister of state for culture Arjun Arjun Ram Meghwal ने, तो इन्होंने मैक्सिको सिटी में यूनेस्को मोंडियाकल्ट 2022 वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस, यहाँ पर इन्होंने भारत का जो डेलीगेशन गया उसका नेतृत्व किया। ये 28 से 30 सितंबर तक चली है। तो ये जो UNESCO world conference on cultural policies and sustainable development है, यानी कि शॉर्ट में कहे मोंडियाकल्ट 2022, ये यूनेस्को द्वारा कन्वीन की गई है और सबसे पहली बार ये उन्नीस सौ बयासी में की गई थी, उसके बाद फिर उन्नीस सौ अट्ठानवे में की गई स्वीडन में। तो इस बार ये थर्ड टाइम की जा रही है 2022 में। The Ministry of Home Affairs has banned the Popular Front of India and its associated outfits for 5 years. In which year did it come into existence? गृह मंत्रालय ने पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया और उससे जुड़े संगठनों पर पाँच साल के लिए प्रतिबंध लगा दिया है। इसका गठन किस वर्ष किया गया था? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है 2006।
देखिए, इंडियन गवर्नमेंट ने पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया PFI, जो कि एक कंट्रोवर्शियल मुस्लिम ग्रुप है, इसको पाँच साल के लिए बैन कर दिया है, क्यों क्योंकि इसके जो है लिंक्स वो टेरर ग्रुप्स के साथ पाए गए हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने इसको अनलॉफुल एसोसिएशन डिक्लेयर किया है under the provisions of unlawful activities prevention act 1967। और PFI की अगर हम बात करें तो ये अपने आप को किस तरह से डिस्क्राइब करता है, as a non governmental social organisation whose stated objective is to work for the poor and disadvantaged people in the country and to oppose oppression and exploitation. तो पढ़ने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, जैसे कोई बहुत ही अच्छी संस्था होगी, पर इस तरह के काम इसके नहीं रहे। PFI की अगर हम बात करें तो 2006 में इसका गठन हुआ था। देखिए कहीं कहीं 2007 भी आपको लिखा हुआ मिलेगा, तो 2006 ये द हिंदू से मैं आपको बता रहा हूँ, द हिंदू में 2006 लिखा था, विकीपीडिया पर 2006 है, बाकी कुछ न्यूज़पेपर्स ने 2007 लिखा हुआ है, इनकी साइट चल नहीं रही है वरना वहाँ से भी कंफर्म हो जाता। तो PFI 2006 में इसका गठन हुआ था, जब नेशनल डेवलपमेंट फ्रंट जो कि केरल के कोझिकोड में सेटअप किया गया था बाबरी मस्जिद डेमोलिशन के बाद, तो इसने जो है 2006 में कर्नाटक फोरम फॉर डिग्निटी इसके साथ और तमिलनाडु की एक इसी तरह की एक ग्रुप रहा मनिथा निथी पसरई, तो इन तीनों ने मिलकर PFI का निर्माण किया था। ये तीनों एक दूसरे में मर्ज हो गए और PFI का इन्होंने निर्माण किया। तो इस तरह से बाकी डिटेल आप देख सकते हैं। Centre for Development of Telematics C dot and which IIT have signed an MOU for cooperation in cyber security and 5G. Centre for Development of Telematics और किस IIT ने साइबर सुरक्षा और 5G के सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है IIT Delhi. तो Centre for Development of Telematics C dot जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशंस के तहत जो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन है, इसके तहत ये एक telecom research and development centre है सी डॉट। इसने हाल ही में Indian Institute of Technology Delhi IITD के साथ एक एमओयू साइन किया है, जिसके तहत ये साइबर सिक्योरिटी, 5G, टेलीकॉम इस सभी तरह की टेक्नोलॉजीज पर काम करने के लिए तैयार हुए हैं। Union Education and Skill Development and Entrepreneurship Minister Dharmendra Pradhan inaugurated the thirteenth FICCI Global Skill Summit 2022 on the theme of education to employability, making it happen in which city? केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने तेरहवें फिक्की ग्लोबल स्किल समिट 2022 का उद्घाटन किस शहर में education to employability making it happen विषय पर किया है? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है न्यू दिल्ली। तो देखिए Union Education and Skill Development and Entrepreneurship Minister Dharmendra Pradhan, इन्होंने न्यू दिल्ली में thirteen FICCI Global Skill Summit 2022 को इनोग्रेट किया, संबोधित किया। इसका थीम रहा education to employability making it happen.
Centre has extended Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana for another how many months? केंद्र ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को और कितने महीनों के लिए बढ़ा दिया है? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, थ्री मंथ्स के लिए, तीन महीने के लिए। तो यूनियन कैबिनेट ने हाल ही में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना PMGKAY, तो ये इसका फेज सिक्स रहेगा, इसको एक्सटेंड कर दिया है तीन मंथ के लिए, यानी कि अक्टूबर से दिसंबर 2022 तक के लिए। आप सभी जानते हैं इस स्कीम के तहत जो five K G of food grain provide कराया जाता है पर person per month free of cost. जो भी व्यक्ति, जो भी beneficiaries national food security act के तहत आते हैं उनको इसमें ये जो ग्रेन है ये प्रोवाइड कराया जाता है फ्री ऑफ कॉस्ट। बाकी आपको जानना चाहिए अब जो ये सेवन्थ फेज चलेगा तो इसमें गवर्नमेंट का जो है कितना खर्चा बढ़ेगा, एडिशनल एक्सपेंडिचर चवालीस हज़ार सात सौ बासठ करोड़ रुपए का। तो इस तरह से जब से ये शुरू हुई स्कीम तब से अब तक टोटल खर्चा कितना आ जाएगा, three point nine one lakh crore rupees का, अगर हम सभी फेज को मिला दें। अगर हम देखें तो अब तक 25 मंथ हो गए इस स्कीम को लागू किए हुए। तो phase one to second eight month तक चला है, अप्रैल 2020 से नवंबर 2020 तक। फिर फेज़ थ्री टू फेज़ फाइव ग्यारह मंथ तक चला, मई 2021 से मार्च 2022 तक। फिर फेज़ सिक्स चला छः महीने के लिए, अप्रैल 2022 से सितंबर 2022 तक। और अब ये फेज़ सेवन होगा अक्टूबर से दिसंबर 2022 तक। आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देखेंगे। Bhawai is a popular folk dance in which state? Who is the first driver from China to drive in Formula One? With which country has Venezuela restored its diplomatic ties after three years? During financial year 2021, which state had the highest organic agriculture area with approximately 1.6 million hectares across India? With which investment firm will the Hero Group invest 450 million US dollar in Hero Future Energies? In August 2022, India's National Hydroelectric Power Corporation Limited NHPC signed an MOU with which country to develop the West Seti and Seti River projects? How many satellites of OneWeb arrive at the Satish Dhawan Space Center in Sriharikota ahead of the first dedicated commercial launch for New Space India Limited using GSLV Mark 3 rocket? तो इन सात क्वेश्चन के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे current affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे current affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.